नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल आप सबका target_with_alok में फिर से स्वागत करता हूँ। बारंबार स्वागत है। आप जैसा कि जानते हैं, पिछले क्लास में हमारा जो पहला डेमो था बीईओ क्लास को लेकर के, हम पूरी संभावना के साथ ये कह सकते हैं कि अब समय आ चुका है कि आप बीईओ की परीक्षा के लिए कमर कस लें। आपके पास बहुत कम समय बचा है और इस समय में आप अपनी परीक्षा और उसकी सफलता सुनिश्चित करें। आइए हम आज इतिहास के इसी क्रम में, जब पिछले क्लास में मैंने ट्रेंड एनालिसिस किया था, तो आज इस क्रम में हम क्यों ना पूरे के पूरे इतिहास का काल विभाजन कर डालें। और केवल काल विभाजन नाम के आधार पर नहीं, बल्कि इस आधार पर, इस वैज्ञानिक आधार पर कि काल विभाजन का आधार क्या है। हम इस आधार पर काल का विभाजन करेंगे कि क्यों किसी एक ही काल को अलग-अलग नाम भी दिया गया। हम इस पूरे क्लास में आपके सामने यही टॉपिक लेकर आज आए हैं, इतिहास का काल विभाजन। हिस्ट्री का काल विभाजन करना बहुत मुश्किल और पेचीदा काम है। जब आप पढ़ते हैं तब आपके पास सबसे बड़ी समस्या यह आती है कि किस कालखंड को हम पढ़ रहे हैं और छोटे-छोटे कालखंडों में घटनाएँ कैसे घटित होती हैं, उन घटनाओं पर युगबोध का क्या प्रभाव होता है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि इतिहास को वही समझ सकता है, हिस्ट्री को वही समझ सकता है जिसे युगबोध का ज्ञान हो। किसका ज्ञान? युगबोध का ज्ञान। जिसे युगबोध का ज्ञान नहीं होगा वो इतिहास कतई नहीं समझ सकता। युगबोध अपने समय का, एक निश्चित समय का ज्ञान होता है। उस समय की तत् तत्समय का सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक परिदृश्य क्या था, उसका ज्ञान होता है। कहने का अभिप्राय है, कोई भी निर्णय देश, काल, परिस्थिति सापेक्ष लिया जाता है। तो जब आप किसी पर्टिकुलर देश, काल और परिस्थिति को नहीं समझेंगे तो कैसे निर्माण कर सकते हैं, कैसे कोई कंक्लूजन ड्रा कर सकते हैं। इतिहास इसी आधार पर हम उसका वर्गीकरण करते हैं और इतिहास को तभी हम समझ सकते हैं जब युगबोध को समझें, और युगबोध को समझने के लिए काल विभाजन बहुत जरूरी है। मैं आपको एग्जाम्पल्स के माध्यम से भी बताना चाहता हूं। जैसे सपोज करिए, अगर आपको किसी युग के बारे में पूरी जानकारी ना हो, पूरा बोध ना हो, युग का ज्ञान ना हो, तो आप उस युग का मूल्यांकन करते वक्त आज के मानदंडों का अगर प्रयोग कर लेंगे तो उस युग के संबंध में सही निष्कर्ष नहीं निकल सकता। इसलिए आज के मानदंड मध्यकालीन मानदंड नहीं थे, मध्यकालीन मानदंड प्राचीन मानदंड नहीं थे, प्राचीन मानदंड प्रागैतिहासिक मानदंड मानदंड नहीं थे, प्रागैतिहासिक मानदंड आगे चलकर आद्य ऐतिहासिक मानदंड नहीं रहे। यानी चाहे युग प्रागैतिहासिक हो, आद्य ऐतिहासिक हो, ऐतिहासिक हो, ऐतिहासिक में वो प्राचीन हो, मध्यकालीन हो या आधुनिक, जब तक हर समय का युगबोध ज्ञात नहीं होगा तब तक आप या हम या हम में से कोई भी एक उचित निष्कर्ष तक नहीं पहुंच सकता। इसलिए दोस्तों, उचित निष्कर्ष तक पहुंचने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है कि हम इतिहास का विभाजन करें। मैंने आपसे कहा कि युगबोध का हमारे जीवन में और हमारे निर्णय निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका होती है। उदाहरण स्वरूप, इतिहास क्या है? तमाम विद्वानों ने इतिहास को परिभाषित करने की कोशिश किया है। सबका अलग-अलग मत है इतिहास के संदर्भ में। आरपी त्रिपाठी, डॉक्टर आरपी त्रिपाठी बहुत बड़े इतिहासकार, इलाहाबाद विश्वविद्यालय के retired head of department, Bharat में उनकी बहुत सी पुस्तकें और बहुत से कोटेशन जो बहुत लोकप्रिय हैं और UPSC तथा पीएससी के एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं। उनका अपना मानना है कि इतिहास राजाओं महाराजाओं के उत्थान और पतन की कहानी नहीं है, बल्कि यह तत्संबंधी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक व्यवस्था का अध्ययन है, सुव्यवस्थित अध्ययन। सबकी परिभाषाएं अलग हो सकती हैं, लेकिन सामान्य तौर पर इतिहास क्या है तो हमारे अतीत की घटनाओं का सुव्यवस्थित क्रमबद्ध अध्ययन है। एक सुव्यवस्थित और क्रमबद्ध अध्ययन है जिसमें क्या एक इतिहासकार क्या करता है? इतिहासकार केवल तथ्यों को, फैक्ट्स को कलेक्ट नहीं करता। इतिहास कहानियां नहीं लिखता केवल। इतिहासकार केवल तथ्यों को कलेक्ट नहीं करता, केवल कहानियाँ नहीं लिखता, बल्कि वह तथ्यों के माध्यम से, कथानकों के माध्यम से, फैक्ट्स जितने भी मिलते हैं उसके माध्यम से और एक दूसरे की पुष्टि करता है। साथ ही साथ तत्संबंधी युगबोध के आधार पर अपने विचार प्रकट करता है। तो इतिहास को हम सामान्य तरीके से अगर अभिव्यक्त करें तो निसंदेह इतिहास अतीत की घटनाओं का एक सुव्यवस्थित और क्रमबद्ध अध्ययन नजर आता है। इसके बाद अलग-अलग विद्वान इसकी अलग-अलग परिभाषाएँ देते हैं। तो कहने का क्या अभिप्राय है? इतिहास को समझना भी, उसकी परिभाषा गढ़ना भी युगबोध के बिना संभव नहीं है। और युगबोध के साथ युगबोध को समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा इतिहास का काल विभाजन। इतिहास के काल विभाजन को हम यहाँ शुरू करते हैं दोस्तों, जल्दी से, क्योंकि एक बड़ा टॉपिक है इतिहास का काल विभाजन, और हम यहाँ पर आपके सामने इतिहास का काल विभाजन लेकर आए हैं। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा कि इतिहास के काल विभाजन के क्रम में इतिहास का काल विभाजन आप देखिए, इतिहास को तीन भागों में पहले बांटा गया। पहला प्रागैतिहासिक काल या प्राग इतिहास जिसे कहते हैं, दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल या आद्य इतिहास जिसे कहते हैं, और तीसरा इतिहास। ये तीन काल इतिहास के बांटे गए हैं। कौन-कौन से? प्रागैतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। सबसे पहले हम इन तीनों के काल विभाजन का आधार ढूंढना चाहिए। क्यों इसे प्रागैतिहासिक कहा गया, क्यों इसे आद्य ऐतिहासिक कहा गया और क्यों इसे ऐतिहासिक काल कहा गया, इसका आधार ढूंढना चाहिए। देखिए दोस्तों, अलग-अलग विद्वान इसके आधार भी अलग-अलग देते हैं, लेकिन साधारणतः क्या होता है, इसका सबसे बड़ा आधार मानव जीवन और उसकी जुड़ी हुई परिस्थितियों से है। मानव जीवन के विकासोन्मुख होती हुई गतिविधियों से है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर प्रागैतिहासिक काल वो कालखंड है जो प्रस्तर काल के नाम से जाना जाता है। कैसा काल? प्रस्तर काल, पाषाण काल। अर्थात इस समय की मानव की गतिविधियों का जो हमारे पास साक्ष्य उपलब्ध है वो पत्थर से संबंधित चीजों पर उपलब्ध है। अर्थात इनके जीवन में सबसे अधिक महत्व अगर कुछ है, सबसे अधिक महत्व तो वो पत्थर है, पाषाण है। ऐसा नहीं है कि अस्थियाँ नहीं मिलती, ऐसा नहीं है कि इनके होने का कुछ अन्य प्रमाण नहीं मिलता, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण प्रमाण है वो है प्रस्तर प्रमाण। अर्थात इनके द्वारा प्रयुक्त की गई कुल्हाड़ियाँ, हैंड एक्स, इनके द्वारा चापर, चापिंग इन और बोल्डर का प्रयोग, बड़े-बड़े पत्थरों का प्रयोग, नदियों द्वारा बहा कर लाए गए पेबुल और पेबुल से बनाए गए चापर और चापिंग जैसे उपकरणों का प्रयोग। वैज्ञानिक, खासकर पुरातत्व पुरातत्व वैज्ञानिक जो हम जिसे कहते हैं, उन्होंने प्रागैतिहासिक काल में मानव द्वारा प्रयुक्त किए गए पाषाण उपकरणों, उनकी बनावट, उसकी संरचना आदि के आधार पर यह बताया कि प्रागैतिहासिक काल का विभाजन किया जा सकता है कई रूपों में, और मुख्यतः तीन कालों में विभाजन किया गया। उसको अभी हम थोड़ी देर बाद चर्चा में देखेंगे। तो सबसे महत्वपूर्ण क्या है, मानव इतिहास का वह कालखंड जब वह पूरी तरह प्रस्तर आधारित जीवन जी रहा था, जब उसे लेखन कला का ज्ञान नहीं था। किसका ज्ञान नहीं था? जब वो पूरी तरह लेखन कला से, समझिएगा, उसे लेखन कला अर्थात लिपि, अर्थात उसे लिपि का ज्ञान नहीं था। इज इट राइट? तब इस कालखंड को इतिहासकार क्या कहते हैं? प्राग ऐतिहासिक काल कहते हैं। अर्थात वह कालखंड जब मनुष्य लिखना पढ़ना नहीं जानता था, उसे लिपि से, उसको लिपि का ज्ञान नहीं था, वह कालखंड जब मनुष्य प्रस्तर जीवन जी रहा था, उसके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण उपयोगी जो चीज थी वो प्रस्तर से बनी हुई, पत्थर से बनी हुई सामग्री थी। एक दूसरा कालखंड इतिहास का विभाज, इतिहासकार विभाजित करते हैं जिसे आद्य इतिहास कहते हैं। आद्य इतिहास का विभाजन इस आधार पर किया गया है कि इस काल के लोग अब उन्नत कर, उन्नति कर चुके थे अपने जीवन में, अब उनके जीवन में लिपि भी आ चुकी थी, लेकिन दुर्भाग्यवश उनका जो, उनकी जो लिपि है हम पढ़ नहीं पाए हैं। जैसे हड़प्पा सभ्यता, अब जब हम उनकी लिपि नहीं पढ़ पाए तब एक बहुत बड़ी समस्या क्रिएट हुई कि फिर वो चित्र, वो लिपि हमारे लिए सिर्फ चित्र के समान हो गया। वो क्या संदेश देना चाहता है, वो क्या कहना चाहता है, हम समझ ही नहीं सकते। अर्थात इस कालखंड के अध्ययन के लिए केवल कौन सा स्रोत बचा इस कालखंड के लिए? पुरातात्विक स्रोत बचा, क्योंकि लिपि नहीं है तो पुरातात्विक स्रोत, पूरा तात्विक स्रोत बचा इसके लिए सिर्फ। इसी प्रकार इस कालखंड में लिपि तो है, अपठनीय है, अतः जब लिपि अपठनीय है तो तो एक चित्र जैसा हो गया जो कोई संदेश व्यक्त नहीं कर पा रहा है। इसलिए इस काल का अध्ययन का स्रोत भी क्या हो गया, पुरातात्विक स्रोत ही रह गया। अर्थात दोनों में सूक्ष्म अंतर यह है कि इस कालखंड में व्यक्ति पढ़ना लिखना नहीं जानता था, व्यक्ति के पास लिपि नहीं थी, वो साहित्यिक स्रोत उसके पास डेवलप नहीं हो पाया, लेकिन इस काल में लिपि का प्रयोग हो चुका है।
अर्थात साहित्यिक स्रोत हैं उसके, लेकिन अपठनीय हैं। किंतु अपठनीय होने के कारण दोनों ही कालखंडों में अध्ययन का एकमात्र स्रोत पुरातात्विक स्रोत है और यही इन दोनों की समानता है और यही भिन्नता भी है कि यहाँ लिपि होकर भी अपठनीय बनी हुई। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इस इन दोनों कालखंड को इतिहास के विशेष श्रेणी में रखा जाता है और जिसे प्रागैतिहास और आद्य इतिहास कहा जाता है, क्योंकि इन दोनों ही ऐतिहासिक कालखंड, इन दोनों ही कालखंडों में लिपि का प्रयोग या तो हुआ नहीं और अगर हुआ तो अपठनीय है, अर्थात अध्ययन का एकमात्र स्रोत पुरातात्विक स्रोत है। इसी प्रकार जब इतिहास की बात करते हैं तो इसका वर्गीकरण करने का सीधा सा अर्थ यह है कि वो कालखंड जब लिपि अस्तित्व में आती है, वो कालखंड जहाँ से हमें साहित्यिक स्रोत प्राप्त होते हैं और हम साहित्यिक स्रोतों का मिलान पुरातात्विक स्रोत से कर सकते हैं, अनेक ऐसे मिलान हैं। ये वो कालखंड है जब मानव सभ्यता उसकी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, धार्मिक गतिविधियों का हमें लिखित रूप से ज्ञान उपलब्ध है। यह अपने आप में एक क्रांति का समय है जब मनुष्य ने प्रगति करते हुए ऐसे, ऐसी स्थिति को प्राप्त कर लिया, ऐसे जीवन को प्राप्त कर लिया जहाँ से वह सभ्य मानव की श्रेणी में स्पष्ट रूप से हमें साहित्यिक स्रोतों के माध्यम से पता चलता है। लेकिन इसके पहले वो कितना सभ्य था, उसके हम आद्य ऐतिहासिक काल में उसके विकास को देखकर लगता है कि वो काफी सभ्य है, उसकी बड़ी-बड़ी इमारतों को देखकर लगता है कि काफी सभ्य है, उसके द्वारा नगर नियोजन को देखकर लगता है कि काफी सभ्य है, जैसे हड़प्पा सभ्यता। लेकिन साहित्यिक स्रोत उपलब्ध न हो पाने के कारण हम इसकी दावे के साथ पुष्टि नहीं कर सकते। यह सब कयास है और यह सब तार्किक विश्लेषण मात्र है। इसलिए दोस्तों, प्रागैतिहासिक काल और आद्य ऐतिहासिक काल, इन दोनों ही कालों में लिपियों का प्रयोग इस काल में तो बिल्कुल नहीं हुआ क्योंकि लोग जानते नहीं थे, और इस काल में हुआ लेकिन अपठनीय बनी है। इसलिए मैंने क्या कहा कि इन दोनों ही कालखंड में या तो लिपि का प्रयोग नहीं हुआ, और यदि हुआ तो सबसे बड़ी दुर्भाग्य की बात यह है आज उनके अध्ययन के स्रोत के रूप में हमारे पास लिपि यानी साहित्य हाजिर नहीं है। इसलिए ऐतिहासिक काल ही ऐसी का ऐसा काल है जहाँ पुरातात्विक स्रोतों के साथ-साथ साहित्यिक स्रोत भी अध्ययन के लिए उपलब्ध हैं।
आगे हम इस चीज को देखें, जैसे यहाँ आपने देखा इतिहास का काल विभाजन प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल के रूप में किया गया। अब हम अगर सूक्ष्म दृष्टि डालें, इससे तो काम नहीं चलना, इसलिए अगर सूक्ष्म दृष्टिकोण डालें और इसके अंदर की सारी चीजों को समझें काल विभाजन के अंतर्गत, तो क्या पाएँगे। आइए हम प्रागैतिहासिक काल के अंदर की के समय को देखते हैं कि प्रागैतिहासिक काल के अंदर क्या समय है। तो ध्यान दीजिएगा, इतिहास का काल विभाजन आपका रहा बेटा। इसके बाद प्रागैतिहासिक काल ये रहा। प्रागैतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा गया है, एक पूर्व पाषाण काल, दूसरा मध्य पाषाण काल और तीसरा नव पाषाण काल। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यह पूर्व पाषाण काल के बारे में देखिए, ये क्या है, इसकी क्या विशेषताएँ हैं। मध्य पाषाण काल की अपनी कुछ विशेषताएँ हैं और नव पाषाण काल की अपनी विशेषताएँ हैं। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊँ कि प्रागैतिहासिक काल का विभाजन अध्ययन की सुविधा के लिए तथा बहुत लंबे समय तक मानव की गतिविधियों और उसके उन्नत हो रहे जीवन, परिष्कृत हो रहे जीवन, सरल और सहज हो रहे जीवन, विकसित हो रहे जीवन, सभ्य हो रहे जीवन की जो झांकी है, उसके आधार पर पुरातत्वविदों ने, इतिहासकारों ने प्रागैतिहासिक काल को भी तीन कालखंडों में बांटा है। पहला हमने कहा पूर्व पाषाण काल, दूसरा मध्य पाषाण काल और तीसरा नव पाषाण काल। ये जो पूर्व पाषाण काल है, यह मानव जीवन का सबसे लंबा समय है। पाँच लाख वर्ष पहले से मुख्यतः पचास हजार से बीस हजार साल पहले तक, समझते रहिए मैंने क्या कहा, पाँच लाख वर्ष पहले से लगभग पचास से बीस हजार वर्ष पहले तक का जो कालखंड है ना, उसे इतिहासकार पूर्व पाषाण काल के रूप में रखते हैं। यानी इतिहास का, मानव गतिविधियों के, मानव जीवन का सबसे बड़ा कालखंड आपसे कोई पूछे तो क्या निकल कर आएगा? पूर्व पाषाण का मानव गतिविधियों के, मानव जीवन का सबसे बड़ा कालखंड है। लेकिन इस कालखंड में मानव ने कितना विकास किया, वो शेष पशुओं से अपने आप को कैसे अलग किया, कैसे वह अपनी प्रगति में दिन ब दिन सुधार किया, कैसे उसने प्रस्तर का प्रयोग करके अपने जीवन को सरल और सहज बनाया। दोस्तों, इसे समझना बहुत जरूरी है। तो प्रागैतिहासिक काल।
वो कालखंड है, प्रागैतिहासिक काल वो कालखंड है जिसे पहले तीन भागों में बांटा गया, पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल। ये जो पूर्व पाषाण काल है, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, ये जो पूर्व पाषाण काल है इसको भी अध्ययन की सुविधा के लिए तीन कालखंडों में बांटा गया, उसको हम आगे चर्चा करेंगे। लेकिन मैंने कहा प्रागैतिहासिक काल बहुत लंबा काल, मानव जीवन का सबसे लंबा काल प्रागैतिहासिक काल, और इसमें से भी सबसे लंबा काल कौन? पूर्व पाषाण काल, जो पांच लाख वर्ष पहले से पचास हजार से बीस हजार वर्ष पहले तक का काल है। क्योंकि मैंने ये पचास हजार से बीस हजार क्या बोल रहा हूं, ये ये कह रहा हूं बेटा, आप लोग इसको ध्यान से समझिएगा कि इतिहासकार अलग-अलग इसका तिथि निर्धारित करते हैं, और किस आधार पे? क्योंकि पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में ये जो विभाजन है वो एक समय नहीं हुआ, पूरी दुनिया के आधार पर विभाजन नहीं है, ये अलग-अलग देशों क्षेत्रों के आधार पर विभाजन अलग-अलग होता है, उसका काल अलग-अलग निर्धारित होता है। भारत के संबंध में कुछ और है, वैश्विक संबंध में कुछ और है, ध्यान दीजिए। तो पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल, तीनों मिलाकर बनता है प्रागैतिहासिक काल। सबसे बड़ा काल ये है, सबसे बड़ा काल लगभग इतिहासकार क्या मानते हैं, पांच लाख, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, वर्ष पूर्व, कितने वर्ष पूर्व? तो पांच लाख वर्ष पूर्व से, समझिएगा, पूर्व से कब तक? बीस हजार, लास्ट डेट क्या आता है समझते रहिए, बीस हजार वर्ष पूर्व, वर्ष पूर्व, इसको वर्ष पूर्व भी लिखा जाता है और कुछ लोग ईसा पूर्व कैसे लिखते हैं, क्योंकि वर्ष पूर्व लिखने का मतलब अगर हम आज कहें कि बीस हजार वर्ष पूर्व, तो मतलब अट्ठारह हजार ईसा पूर्व, इज इट राइट? लगभग 2022 चल रहा है तो अट्ठारह हजार ईसा पूर्व। तो कहने का मतलब क्या है कि लगभग आज से पांच लाख वर्ष पहले से लगभग बीस हजार वर्ष पहले तक की जितनी मानव गतिविधियां हैं उसको पूर्व पाषाण काल के अंतर्गत पढ़ा जाता है, और ये भी दुनिया के अलग-अलग क्षेत्रों के आधार पे हैं। अब कौन सेट पकड़िएगा। इसी तरह से मध्य पाषाण काल का मोटा-मोटा टाइम क्या डिसाइड किया गया है, कहीं-कहीं से बीस हजार, समझिएगा बीस हजार ईसा पूर्व से या बीस हजार वर्ष पहले से दस हजार वर्ष पहले तक निर्धारित किया जाता है वैश्विक परिप्रेक्ष्य में, वर्ष पूर्व तक, ध्यान दीजिएगा। लेकिन भारतीय परिप्रेक्ष्य में इसका समय बहुत अलग है। भारतीय परिप्रेक्ष्य में इसे अलग-अलग विद्वान अलग-अलग तरीके से प्रस्तुत करते हैं। कुछ विद्वानों का मानना है कि बारह हजार, कॉन्सेप्ट पकड़िए, बारह हजार वर्ष से या बारह हजार ईसा पूर्व से सात हजार पांच सौ ईसा पूर्व, समझते रहिएगा, सात हजार पांच सौ ईसा पूर्व तक के काल को क्या कहा गया? मध्य पाषाण कहा गया।
और नौ पाषाण काल का काल समय भारत में 7500 या कहीं-कहीं ध्यान दीजिएगा इसे 7000 भी लिखा गया है। तो भारत में 7500 या 7000 समझते रहिए ईसा पूर्व से यह काल 1000 ईसा पूर्व तक आता है। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा अलग-अलग क्षेत्रों में। लेकिन अब यहाँ पर एक मैं ऑब्लिक लगा के समझाऊँगा कि इसे 2500 ईसा पूर्व भी माना जाता है। अब ऐसा क्यों माना जाता है, इसके दोनों के अंतर बताते हैं। भारत में नौ पाषाण काल का समय 7000 से 2500 ईसा पूर्व माना जाता है, अधिकांश विद्वान इसे स्वीकार करते हैं। लेकिन भारत में नौ पाषाण काल एक ही समय समाप्त नहीं हुआ। जैसे पश्चिमोत्तर भारत में जहाँ पंजाब आदि राज्य पड़ते हैं, वहाँ पर लगभग 7000 ईसा पूर्व, यानी आज से 9000 साल पहले लगभग 7000 ईसा पूर्व नौ पाषाण आ गया और मध्य पाषाण काल खत्म हो गया। और लगभग ढाई हजार ईसा पूर्व वहाँ से नौ पाषाण काल समाप्त हो गया और उसके स्थान पर आद्य ऐतिहासिक काल आ गया। किंतु उसी समय दक्षिण भारत में, सुदूर दक्षिण में, और उसी समय सुदूर पूर्व में, उत्तर पूर्व में भारत के नौ पाषाण काल बना रहा। और वो कब तक बना रहा? तो 1000 ईसा पूर्व तक बना रहा। तो कहने का क्या मतलब है कि पश्चिमोत्तर भारत में नौ पाषाण काल कब समाप्त होता है? लगभग ढाई हजार ईसा पूर्व। लेकिन सुदूर दक्षिण भारत में और पूर्वोत्तर भारत में नौ पाषाण काल कब समाप्त होता है? 1000 ईसा पूर्व में। ये कॉन्सेप्ट पकड़िएगा। इसीलिए ऐसा क्यों? क्योंकि जीवन की दशाओं तथा उस क्षेत्र में मानव द्वारा प्रयुक्त सामग्रियों के आधार पर जो तय होता है, उसके आधार पर निर्धारित किया जाता है कि यह कब से कब तक रहा। तो भारत के, पूरे भारत के परिप्रेक्ष्य में देखें तो 7000 से 2000 ईसा पूर्व के बीच में नौ पाषाण काल रहा, ढाई हजार, सात हजार से ढाई हजार ईसा पूर्व के बीच क्या रहा? नौ पाषाण काल रहा। लेकिन भारत के अलग-अलग क्षेत्रों के हिसाब से देखेंगे तो ये 1000 ईसा पूर्व तक दिखाई देगा। ये रहा आपका सामान्य एक परिचय प्रागैतिहासिक काल के इन विभाजनों का। लेकिन अब प्रागैतिहासिक काल का हमें फिर से विभाजन करना चाहिए। प्रागैतिहासिक काल का हम फिर से विभाजन कैसे करेंगे, आप इस तरह देखिए। अभी आपने प्रागैतिहासिक काल देखा और इसका विभाजन हम जब करेंगे तो आपके सामने क्या आएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जस्ट मिनट, मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ कि हाँ, यहाँ ध्यान दीजिए। प्रागैतिहासिक काल का हम विभाजन करते हैं तो ये पूर्व पाषाण काल, जो अभी आपको प्रागैतिहासिक काल में पहला पूर्व पाषाण काल था, उस पूर्व पाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा जाता है। एक निम्न पूर्व पाषाण काल, दूसरा मध्य पूर्व पाषाण काल और तीसरा उच्च पूर्व पाषाण काल। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा। अब हमने पहले इतिहास को तीन भागों में बांटा, एक को प्रागैतिहासिक कहा, दूसरे को हमने आद्य ऐतिहासिक कहा और तीसरे को ऐतिहासिक कहा। फिर हमने पहला जो पूर्व पाषाण काल था, पूर्व पाषाण काल, उसको हम यहाँ पर आप समझिएगा, पूर्व पाषाण काल अपने आप में क्या है। तो अगर पीछे से आप देखें तो आप यहाँ ये पाएँगे कि प्रागैतिहासिक काल का पहला कालखंड पूर्व पाषाण काल है। तो इतिहास का विभाजन तो हमने प्रागैतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक रूप में किया, और अब अब प्रागैतिहासिक का विभाजन पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण में काल में किया। अब इस पूर्व पाषाण काल को भी हम तीन भागों में बांट रहे हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। कौन कौन भाग है? तो ये भाग है आपके निम्न पूर्व पाषाण काल, मध्य पूर्व पाषाण काल और उच्च पूर्व पाषाण काल। ये वो कालखंड है जो सबसे लंबा है। पूर्व पाषाण काल का सबसे बड़ा काल ये है। इस काल की क्या विशेषता है समझिए। इतिहासकार मानते हैं कि ये जो निम्न पूर्व पाषाण काल है, ये पाँच लाख से पाँच लाख वर्ष से पचास लाख वर्ष तक यही है। पाँच लाख से पचास लाख वर्ष तक, समझिएगा, ये कालखंड है। अब ये जो कालखंड है मध्य पूर्व पाषाण काल, ये पचास लाख, ये सॉरी, ये पाँच लाख से, इसको पचास लाख नहीं बल्कि इसे हम क्या कहेंगे, पाँच लाख से पचास हजार, ध्यान दीजिएगा, पाँच लाख से पचास हजार वर्ष पूर्व का ये कहानी है निम्न पूर्व पाषाण काल। और ये पचास हजार से, कॉन्सेप्ट पकड़िए, पचास हजार से अलग-अलग विद्वान अलग-अलग बताते हैं। कुछ विद्वान कहते हैं चालीस हजार वर्ष पूर्व तक, और कुछ विद्वान इसे ले आते हैं बीस हजार वर्ष पूर्व तक ले आते हैं। इसको समझिएगा पूर्व पाषाण काल को, उच्च पूर्व पाषाण, मध्य पूर्व पाषाण काल को। और उच्च पूर्व पाषाण का समय ज्यादातर इतिहासकार चालीस हजार, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, चालीस हजार वर्ष से बीस हजार और कुछ बारह हजार, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, वर्ष पूर्व तक उच्च पूर्व पाषाण काल का समय ले जाते हैं। और जैसे ही उच्च पूर्व पाषाण काल खत्म होता है वैसे ही आ, जा, आ जाता है मध्य पाषाण काल। क्या आता है? मध्य पाषाण काल। तो देखिए दोस्तों, हमने क्या कहा आपसे? इतिहास का विभाजन तीन आधार पर बताया, प्रागैतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। प्रागैतिहासिक को तीन भागों में बांटा, कौन-कौन से भाग हैं? तो पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। पूर्व पाषाण काल को तीन भागों में बांटा, कौन-कौन सा है? निम्न पूर्व पाषाण काल, मध्य पूर्व पाषाण काल और उच्च पूर्व पाषाण काल। अब उच्च पूर्व पाषाण काल सबसे लंबा समय रहा, उसके बाद इसका समय और इसके बाद इसका समय। ये वर्षों में मैंने कहा है, जैसे पांच लाख वर्ष से पचास हजार वर्ष पूर्व ये समय था, जैसे पचास हजार वर्ष से लगभग चालीस से बीस हजार पूर्व ये, ये काल था, अर्थात मध्य पूर्व पाषाण काल। जैसे चालीस हजार से बीस हजार और कहीं कहीं बारह हजार वर्ष पूर्व उच्च पूर्व पाषाण काल था, और इसके बाद क्या आ जाएगा? मध्य पाषाण काल। तो अब इस कालखंड के विभाजन का आधार क्या था? ये वो कालखंड था जब मनुष्य बड़े-बड़े बोल्डर, पत्थर प्रयोग करता था, जब चापर और चापिंग प्रयोग करता था, गंडासा प्रयोग करता था, समझिएगा। और इसके हथियार स्थूल होते थे, भारी होते थे, वहनीय नहीं होते थे। लेकिन ये वो कालखंड है इतिहास का जब वो वही हमारे आदि मानव अपने प्रस्तर को, पत्थर से बने हथियारों को बहुत बेहतरीन धार दिए, हल्के हथियार बनाए और फलक, फलक मतलब पत्थर का, शिला का ऊपरी परत, फलक, एक एक परत निकालने की कला सीखे और उन फलकों से, फलकों से बेहतरीन सूक्ष्म हथियार बनाए और इन हथियारों से उन्होंने अपने जीवन को सरल सहज बनाया। जैसे मान लीजिए बड़े-बड़े चापर से जो पत्थर के एक तरफ धार बना करके बनाए जाते थे, पशुओं को छीलना और काटना बहुत कठिन था, लेकिन इन्होंने छोटे-छोटे सूक्ष्म हथियार बनाए, ब्लेड के, फलक के, और वो ब्लेड या फलक जो है उसके, उसके धारदार हथियार बने, और उसको जानवरों को काटना भी आसान रहा, बेधनियां बनी, चीरने फाड़ने का इनका पूरा प्रोसेस आसान हो गया। और ये वो कालखंड है जब मनुष्य शिकारी है, ये वो कालखंड है जब मनुष्य अभी अपने जीवन को कैसे संग्राहक के रूप में और शिकार करता है, सिर्फ इसके पास और कुछ नहीं है, जीवन जीने के और कोई साधन नहीं है, इसका अर्थव्यवस्था पूरा वही है कि वो शिकार करता है और उसी को आगे चलकर संग्रहित करने की कला सीख लेता है, लेकिन वो शिकारी है। ध्यान दीजिए, इस पूरे काल कालखंड में वो शिकारी है और जैसे जैसे समय बीतता है वो खाद्य संग्राहक होता जाता है। यानी इसी कालखंड में, पूर्व पाषाण काल में ही मनुष्य शिकारी भी है और खाद्य संग्राहक भी बना आगे चलकर। ध्यान दीजिएगा।
तो पूर्व पाषाण काल का ये समय आपने देखा, पूर्व पाषाण काल का ये तीन कालों में विभाजित किया गया। इस काल में बड़े पत्थरों के हथियार थे, इस काल में छोटे-छोटे बने, इसीलिए पूर्व पाषाण काल को फलक संस्कृति भी कहते हैं। क्या कहते हैं? फलक संस्कृति, ब्लेड प्रधान या फलक संस्कृति के नाम से भी जाना जाता है। अब इससे फायदा क्या हुआ? छोटे हथियार बने तो वहनी हो गए, उसको लेकर के जानवरों के पीछे दौड़ा जा सकता था, वो अधिक धारदार हो गए, उसका प्रयोग बहुत बेहतर तरीके से किया जा सकता था। इस उच्च पूर्व पाषाण काल में आते आते ये वो देखिए वो समय है, मनुष्य बहुत सी गतिविधियों में संलग्न हो गया। उच्च पूर्व पाषाण काल में आते आते उसने कई सूक्ष्म सूक्ष्म से सूक्ष्मतम हथियार बनाए और इसी समय वह इसी समय वह मछली पकड़ना आदि भी शुरू कर दिया। इसी समय वह इसके अंतिम समय तक जाते जाते वह अलग-अलग प्रकार के शिकार की विधाएँ सीखा। कॉन्सेप्ट पकड़िए, ये वो काल था अंतिम समय में आते आते जब मनुष्य इस काल से बहुत आगे निकल चुका था, इस काल से बहुत आगे निकल चुका था और वो मध्य काल में, मध्य पाषाण काल में प्रयोग प्रवेश करने वाला था। ये वो काल था। तो ध्यान दे दोस्तों, मैंने कहा पूर्व पाषाण काल को तीन भागों में हम लोग बांटे। अब इसके बाद हम क्या देख सकते हैं कि आद्य ऐतिहासिक काल से पहले भी हमें देखना पड़ेगा कि यहाँ पर पूर्व पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया। अब हम तीनों भाग की चर्चा कर दिए, तो इसके बाद हमारे सामने क्या आता है, पूर्व पाषाण काल के बाद आद्य ऐतिहासिक काल। क्योंकि प्रागैतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा गया था, तो उस तीन भागों के आधार पर जो पहला प्रागैतिहासिक काल था वो पूर्व पाषाण काल था। लेकिन अब इसके पहले हमें एक चीज और देख लेना चाहिए, वो है आ, मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और मध्य पाषाण काल के बाद हम नौ पाषाण काल को देखेंगे। देखिए मध्य पाषाण काल वो समय था जब मानव मानव की विशेषता क्या है कि अब वह शिकारी, शिकारी तो वह इसके पहले भी था, अभी भी वो शिकारी बना हुआ है। शिकारी के साथ साथ पहले वह खाद्य, समझिएगा, खाद्य संग्राहक, संग्राहक वो पूर्व पाषाण काल के अंतिम समय तक खाद्य संग्राहक भी बन गया था, अभी भी खाद्य संग्राहक है। प्लस एक नई बात जो जुड़ी इस समय वो ये जुड़ी कि पास मध्य पाषाण काल के लोग अब समझते रहिएगा पशुपालन सीख गए, वह पशुपालन से परिचित हो गए। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, किससे परिचित हो गए? पशुपालन से। साथ ही साथ एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है, इस समय का मनुष्य अब गर्तावास बनाने लगा, गर्तावास बनाने लगा। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, ध्यान दीजिएगा। इस समय का मनुष्य अब नौका का प्रयोग करने लगा। कुछ विद्वानों का मानना है कि पूर्व पाषाण काल के अंतिम समय, उच्च पूर्व पाषाण काल के दौरान ही उसने नौका का प्रयोग भी सीख लिया, मछली पकड़ने का तरीका जान लिया, ये सब कुछ जान चुका है। लेकिन कुल मिलाकर मध्य पूरा पाषाण काल में जो मनुष्य है वो पशुपालन करना और गर्तावास बनाना इसी काल में सीखा। वह अपने प्रिय पशुओं को पालना और ज़मीन के नीचे गड्ढा खोदकर आवास बनाने की प्रक्रिया इस काल में उसने सीख लिया। इसके पहले पूर्व पाषाण काल में ही मनुष्य अग्नि से परिचित हो गया, उसके आविष्कार को जान गया। लेकिन अब इसके बाद ऐसा काल आएगा जब मनुष्य आग का प्रयोग करना सीखेगा, प्रयोग करना अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए, अर्थात पके हुए भोजन के लिए आदि के लिए वो अग्नि का प्रयोग करता है। लेकिन अभी नहीं, ध्यान दीजिएगा, अग्नि से परिचित तो मनुष्य हो चुका है, लेकिन अपने जीवन को अपने अनुसार प्रयोग करे, करने के लिए अग्नि का काम वो नौ पाषाण काल में करेगा। ध्यान दीजिएगा। तो मध्य पाषाण काल में मनुष्य इन चीज़ों के कारण क्या हुआ, बेहतर हुआ। और ध्यान दीजिए, जब क्लासेस हम आपकी लेंगे तो बड़ी डिटेल क्लास लेंगे। अभी तो मैं काल विभाजन बता रहा हूँ कि क्यों इसे मध्य पाषाण काल में रखा गया है, पूर्व पाषाण काल में नहीं, क्योंकि पूर्व पाषाण काल के लोग जो बहुत लंबे समय तक जीवन जिए, वो शिकारी और खाद्य संग्राहक तो थे, लेकिन वो पशुपालक और गर्तावास जैसे चीज़ों से अभी दूर थे। ये वह काल है जब मनुष्य अब अधिक उन्नत संस्कृति की तरफ़ बढ़ रहा है और इस क्रम में इसके अगले क्रम पीढ़ी, अगले पड़ाव पर वह नौ पाषाण काल में आएगा। किसमें आएगा? नव पाषाण काल में आता है। ध्यान दीजिए, नौ पाषाण काल। अभी आपने देखा कि जस्ट पहले, इसके पहले आपने देखा कि हमने आ, एक मिनट, हम यहाँ से आपको निकाल के लाते हैं। ये वाला आपने पोर्शन देखा, मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल का समय भारत के परिप्रेक्ष्य में अलग-अलग बताया गया है। भारतीय परिप्रेक्ष्य में इसे 12000, कॉन्सेप्ट पकड़ लीजिए, इसे 12000 ईसा पूर्व, समझिए ईसा पूर्व से इसे 7000, मोटा मोटा 7000 या 7500, कहीं कहीं 8000 तक लिखा गया है। ध्यान दीजिए, ईसा पूर्व के बीच माना जाता है। तो मध्य पाषाण काल का समय कब माना जाता है? काल विभाजन कर रहे हैं तो 12000 ईसा पूर्व से 8000 या 7000 ईसा पूर्व तक मानते हैं भारत में।
इसके बाद हमारे पास आता है जो सबसे महत्वपूर्ण चीज, वो है नौ पाषाण काल। तो नौ पाषाण काल का जो समय है, सबसे पहले समय जान लीजिए, इसको मोटे तौर पर सात हजार से सात हजार ईसा पूर्व से समझिएगा, सात हजार ईसा पूर्व, या कहीं कहीं मैंने क्या कहा आठ हजार ईसा पूर्व भी लिखा रहता है। यहां से दो हजार पांच सौ ईसा पूर्व के बीच भारत में नौ पाषाण काल का समय माना जाता है। किंतु अगर आप इसे ध्यान से समझें तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा, इसे समझिए, ये कुछ ऐसे दिखाई देगा जैसे कि ये वो क्षेत्र है, दिस वाज द एरिया, ये वो क्षेत्र है जहां पर, और आगे हम और बढ़ा लें तो ये क्षेत्र जहां पर ढाई हजार ईसा पूर्व में नौ पाषाण काल समाप्त हो गया और यहां आद्य ऐतिहासिक काल आ गया। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा। लेकिन वहीं पूर्वोत्तर भारत, कहां पर? पूर्वोत्तर भारत में तथा सुदूर दक्षिण भारत में, कहां पे? सुदूर दक्षिण, दक्षिण भारत में यह नौ पाषाण काल एक हजार ईसा पूर्व तक बना रहा, या इसी यहीं एक हजार ईसा पूर्व में जाकर समाप्त हुआ। इज इट राइट? तो ध्यान दीजिए, नौ पाषाण काल का समय क्या है? आठ हजार से सात हजार ईसा पूर्व से लगभग ढाई हजार ईसा पूर्व, और इसी दौरान मैंने कहा ये, ये कब आया भारत में, तो इस क्षेत्र में दिखाई देता है कि ढाई हजार ईसा पूर्व में नौ पाषाण काल समाप्त हो जाता है, उसके स्थान पर आद्य ऐतिहासिक काल आता है। लेकिन पूर्वोत्तर भारत में और सुदूर दक्षिण में नौ पाषाण काल एक हजार ईसा पूर्व तक बना रहता है और इसके बाद समाप्त होता है, यानी एक हजार ईसा पूर्व में जाकर समाप्त होता है, ऐसे भी कह सकते हैं। अब इस काल की अपनी विशेषताएं थी, हम लोग क्लास में बहुत डिटेल पढ़ेंगे इस काल की विशेषताएं। इज इट राइट? जैसे अग्नि का प्रयोग करना मनुष्य सीख गया, अब कृषि का काम करना सीख गया, अब आवास बनाकर रहने लगा, चाक का प्रयोग करने लगा, मृदभांड का प्रयोग वो मध्य पाषाण काल में भी करता था, लेकिन अब चाक आधारित मृदभांड का प्रयोग करने लगा। वो बहुत सी ऐसी गतिविधियों से परिचित हुआ। इसकी डिटेलिंग हम क्लास के दौरान करेंगे, अभी तो काल विभाजन हो रहा है दोस्तों, ध्यान समझिएगा। अब इसी क्रम में हम क्या देखते हैं कि आद्य ऐतिहासिक काल आता है, आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। इसके बाद नौ पाषाण काल के बाद आद्य ऐतिहासिक काल आता है। आद्य ऐतिहासिक काल को दो कालों के बीच से समझा जा सकता है। ढाई हजार, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, ढाई हजार ईसा पूर्व से, ढाई हजार ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व, अधिकांश विद्वान इसे स्वीकार करते हैं, के बीच ढाई हजार से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व के बीच आद्य ऐतिहासिक काल भारत में दिखाई देता है। इज इट राइट? लेकिन इसका भी अपना विभाजन है। जब हम आद्य, जब हम हड़प्पा सभ्यता पढ़ेंगे तो इसकी डिटेलिंग करेंगे। इज इट राइट कि कब पूर्व हड़प्पा है, कब उन्नत हड़प्पा है और कब हड़प्पोत्तर है, यानी पतनोन्मुख हड़प्पा, इसी में से निकालेंगे। इसके बाद ध्यान दीजिएगा 1750 से 1750 से 1500 जो बीसी है, ईसा पूर्व है, कॉन्सेप्ट पकड़िए, इसको भारत में औरस संस्कृति कहा जाता है। अवरस, अवरस, औरस संस्कृति कहते हैं। औरस संस्कृति का क्या मतलब होता है? बची खुची संस्कृति, बचा खुचा। चूँकि हड़प्पा सभ्यता का पतन का क्या तात्पर्य है कि नगरीय सभ्यता का पतन हो जाना, अर्थात अब ये सभ्यता ग्रामीण हो गई। तो इस दौरान इस दौरान ग्रामीण जीवन को हम देखते हैं, इसे हम ना तो हड़प्पा सभ्यता में शामिल करते हैं और इस कालखंड को ना तो वैदिक सभ्यता में शामिल किया जाता है, इसलिए इसे 1750 से 1500 बीसी तक औरस संस्कृति के रूप में हम इसे देखते हैं। दोस्तों, वैदिक काल को भी हम आद्य ऐतिहासिक काल में रखते हैं, क्योंकि 1500 और इसका समय पहले हम विभाजन करेंगे। 1500 बीसी से कॉन्सेप्ट पकड़िएगा 600 बीसी के बीच में इसका रियल काल विभाजन किया गया है और इसमें भी दो प्रकार का काल विभाजन है। 1500 से कॉन्सेप्ट पकड़िएगा वैदिक काल में 1500 से 1000 बीसी के बीच में ऋग्वैदिक काल और 1000 से कॉन्सेप्ट पकड़ें 1000 से 600 के बीच में उत्तर वैदिक काल का निर्धारण किया गया है। यानी ऋग्वैदिक काल कौन सा हो गया? वो हो गया 1500 से 1000 और उत्तर वैदिक काल कौन सा हो गया? वो हो गया 1000 से 600 बीसी। 1500 से 1000 ऋग्वैदिक, 1000 से 600 उत्तर वैदिक। यहाँ इस दोनों ही कालखंड को हम आद्य ऐतिहासिक कालखंड में रखते हैं। यहाँ लिपि है, पढ़ी नहीं गई, यहाँ हमें स्पष्ट ज्ञान नहीं है, लेकिन आर्य लोग एक भाषा भाषी लोग थे जो किसी निश्चित भाषा में अपने साहित्य को श्रुति परंपरा से आगे बढ़ाते थे और वो उसकी चर्चा हम जब वैदिक काल पढ़ेंगे तो काफी डिटेल में करेंगे। ये श्रुति परंपरा आगे चलकर छठी शताब्दी ईसा पूर्व और पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में सूत्र साहित्य के माध्यम से इसे लिपिबद्ध किया गया, इस वैदिक साहित्य को लिपिबद्ध किया गया। लेकिन शुरुआत में ये माना जाता है कि श्रुति परंपरा से आगे बढ़ा हमारा वैदिक साहित्य, तो इसीलिए इस कालखंड को आद्य ऐतिहासिक काल में रखा जाता है। अगर इसके बाद देखें तो आद्य ऐतिहासिक काल के बाद जो सीधा काल हमारे सामने आता है उसे ऐतिहासिक काल कहते हैं। तो ये रहा हमारे सामने ऐतिहासिक काल। 600, कॉन्सेप्ट पकड़िए, 600 बीसी से 600 बीसी से 700, मतलब पूरी 700, 700 बीसी, ज्यादातर इतिहासकार मानते हैं 700 बीसी तक का काल को प्राचीन भारत की भारतीय इतिहास में रखा जाता है। कुछ इतिहासकार इसे, सॉरी हम यहाँ बीसी लिख रहे हैं, दैट्स वेरी सॉरी, ये बीसी नहीं बेटा, इसका क्या हम बोले कि 600 बीसी, यहाँ बीसी होगा, पहले में केवल बीसी होगा।
600 बीसी से 700 एडी ईस्वी तक का कालखंड को इत, प्राचीन इतिहास के कालखंड में रखा जाता है। लेकिन कुछ इतिहासकार इसे 800 एडी तक लिखते हैं, कुछ 750 एडी तक लिखते हैं, यानी सबका अपना अपना मत है। लेकिन साधारणतः आप अधिकांश पुस्तकों में यही पाएँगे, गाइड में नहीं पुस्तकों में ये पाएँगे कि आठवीं सदी से आठवीं सदी से पूर्व मध्यकाल शुरू हो जाता है। तो आठवीं सदी से कहने का मतलब जैसे ही 700 प्लस होगा तो पूर्व मध्यकाल होगा। मैं आपको एग्जांपल देकर बताता हूं। आप बताइए मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर कब आक्रमण किया? तो आपको सबको मालूम है 712 ईस्वी में। अब बताइए मोहम्मद बिन कासिम ने प्राचीन प्राचीन काल में आक्रमण किया कि पूर्व मध्यकाल में? तो आप बताएंगे पूर्व मध्यकाल में। तो अगर मोहम्मद बिन कासिम 712 में सिंध पर आक्रमण कर सफल हो जाता है और उसे हम पूर्व मध्यकाल में लेते हैं, तो इसका मतलब है कि 700 के बाद की गतिविधियों को पूर्व मध्यकाल में शामिल कर लिया गया। इसीलिए साधारणतः माना जाता है कि 600 बीसी से 700 एडी के बीच का जो कालखंड है, इसे ही प्राचीन भारत में, प्राचीन भारत का यही कालखंड है, इसे प्राचीन काल के अंतर्गत रखते हैं। इसके बाद मध्यकालीन भारत की बात करें हम। मध्यकालीन भारत को अध्ययन की सुविधा के लिए पहले अभी आपसे कहा कि मैंने यहाँ पूर्व मध्यकाल, कौन सा? पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल में विभाजन कर दिया गया है। पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल में कॉन्सेप्ट पकड़िए, पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल में। पूर्व मध्यकाल को साधारणतः आठवीं सदी से, मैंने 800 नहीं लिखा, आठवीं सदी से, फ्रॉम एट्थ सेंचुरी से बारहवीं सेंचुरी एडी तक, कॉन्सेप्ट पकड़िए, सेंचुरी मतलब एडी तक का जो समय है, इसे पूर्व मध्यकाल कहा गया। इस पूर्व मध्यकाल को अलग-अलग नाम भी दिए गए, जैसे राजपूत काल, जैसे अंधकार युग, जैसे सामंत युग, ऐसे कई नाम इतिहासकार अपने अनुसार देते हैं। ये जो नाम अलग-अलग दिया गया है ना, इसके पीछे इतिहास लेखन की धारा है। साम्राज्यवादी अपने दृष्टिकोण से इतिहास लिखते हैं, मार्क्सवादी अपने दृष्टिकोण से इतिहास लिखते हैं, सबाल्टर्न अपने दृष्टिकोण से इतिहास लिखते हैं, राष्ट्रवादी अपने दृष्टिकोण से इतिहास लिखते हैं। यानी सारे इतिहासकारों के द्वारा जो उनके दृष्टिकोण में फिट बैठता है उसके अनुसार नाम भी देते हैं। इसी तरह मध्यकाल, अब बचा हुआ जो शेष मध्यकाल है तो उसे शेष मध्यकाल को बारहवीं सदी यानी खासकर 1200 के बाद से कहां तक, 1707 में औरंगजेब की मृत्यु तक का जो समय है, इसे शेष मध्यकाल में रखते हैं। और इसको, इसमें दो कालखंड आते हैं, एक सल्तनत काल और दूसरा मुगल काल। आपको मालूम है 1206 से 1526 तक सल्तनत काल और 1526 से 1707 औरंगजेब की मृत्यु तक, 1206 से 1707 तक सल्तनत काल और अगर मैं सही बोल रहा हूँ तो यही है कि 1226 1206 से 1526 तक, जी हाँ 1526 तक सल्तनत काल और 1526 से 1707 तक मुगल काल, जो मध्यकाल का भाग है, आता है। और 1707 के बाद भी मुगल काल है, वो फाइनली जाकर अठारह में समाप्त होता है, लेकिन उसे मुगल काल नहीं कहा जाता। Is it right? Mughal dynasty ज़रूर थी, लेकिन अब उनका प्रभाव कम होता गया और धीरे धीरे डिक्लाइन चले गए, डिक्लाइन हो गए। तो औरंगज़ेब की मृत्यु तक के कालखंड को मध्यकाल में रखा जाता है। इस प्रकार 18वीं सदी, कौन सी सदी? 18वीं सदी, कौन से पकड़ेगा? से 18वीं सदी से भारत में आधुनिक काल की शुरुआत मानी जाती है। यद्यपि विद्वानों का मानना है कि यह संक्रमण काल था, इस समय बहुत से परंपरागत राजा भारत में शासन करते थे, अधिकांश भारतीयों की व्यवस्था परंपरागत ही थी, बावजूद उसके विदेशी कंपनियों के आगमन, यहाँ पर अलग सामाजिक सांस्कृतिक प्रणाली का विकास, राजनीतिक प्रणाली का विकास, आर्थिक प्रणाली के विकास तथा शिक्षा संबंधी गतिविधियों आदि के कारण इस समय माना जाता है कि 18वीं सदी में भारत में आधुनिकता की नींव पड़ी और 19वीं सदी में उसमें एक प्रखर विकास देखने को मिलता है। इसीलिए 19वीं सदी को भारत में पुनर्जागरण का काल भी कहते हैं। तो ध्यान से समझिएगा, आधुनिक काल की शुरुआत 18वीं सदी से मानी जाती है। Is it right? कुछ विद्वान इसे 18वीं और 19वीं सदी कहते हैं। तो इस तरह से आप काल विभाजन आपने देखा कि इतिहास का काल विभाजन ये है। लेकिन अब इसमें कुछ बातों को और जोड़ना है, जैसे आधुनिक काल। आधुनिक काल को अगर हम देखें तो बहुत क्लियर, 1707 में जब औरंगज़ेब की मृत्यु होती है, औरंगज़ेब की मृत्यु समझिए, तो इसी के साथ मुगल डिक्लाइन होने शुरू हो जाते हैं, मुगलों का पतन शुरू हो जाता है। और 18वीं सदी में क्या-क्या होता है, आपने देखा कि प्लासी का युद्ध होगा सत्रह सौ सत्तावन में, आपने देखा कि बक्सर का युद्ध होगा सत्रह सौ सत्रह सौ चौसठ में, आप देखेंगे कि इसी समय बंगाल पूरा जीत लिया जाएगा, सत्रह सौ पैंसठ में द्वैत शासन आएगा, सत्रह सौ बहत्तर में द्वैत शासन समाप्त किया जाएगा। कौन पकड़िएगा, फिर वहाँ से रेगुलेटिंग एक्ट आदि आते चले जाएँगे, यानी कि सत्रह सत्रह सौ यानी कि संतावन हो, सत्रह सौ चौसठ हो, अर्थात अठारहवीं सदी, कौन सी सदी? अठारहवीं सदी, कौन सी पकड़िए, बहुत क्लियर है। अठारहवीं सदी में ऐसी गतिविधियाँ हो रही हैं।
जब बंबई, कलकत्ता, मद्रास प्रेसिडेंसी की स्थापना हो रही है, ऐसी गतिविधियाँ हो रही हैं, जब अंग्रेज भारत में आधुनिक शिक्षा ला रहे हैं, तो इस आधार पर इस युग में अठारह अठारहवीं सदी में भारत में आधुनिकता आई, आधुनिक विचार आए, आधुनिक संस्कृति मतलब आधुनिक संस्कृति जब हम कह सकते हैं कि राजनीतिक प्रणाली आई, ये चीजें आई जो परंपरागत भारतीय प्रणाली से भिन्न थी, यद्यपि वो पश्चिमी प्रणाली कहलाई। इसलिए इस काल को ही, इस 18वीं सदी से ही भारत में आधुनिक काल की शुरुआत मानी जाती है। इस इतिहासकार इससे पूरी तरह सहमत है। दोस्तों, एक बात इससे जुड़ी और भी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। यह आधुनिक जो काल आपने देखा, इसके साथ ये भी आप समझ लीजिए कि इसी आधुनिक काल में 19वीं सदी, 19वीं और 20वीं सदी, कॉन्सेप्ट पकड़िए, 20वीं सदी का अलग-अलग महत्व है। भारत में 19वीं और 20वीं सदी दोनों को सांस्कृतिक पुनर्जागरण का काल कहा जाता है, लेकिन 20वीं सदी हमारे राष्ट्रीय आंदोलन का धूर केंद्र भी है। 19वीं और 20वीं सदी, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, राष्ट्रीय आंदोलन का काल है, पुनर्जागरण का काल है, आधुनिकता के भारत में समावेश का काल है, बहुत महत्वपूर्ण काल है ये। लेकिन इसमें 20वीं सदी में, 20वीं सदी के पूर्वार्ध में 1947 में भारत आजाद हो गया, और जब 1947 में भारत आजाद हुआ तो यहीं से भारत का एक नया युग शुरू होता है, जिसे कहते हैं स्वातंत्रोत्तर, स्वातंत्रोत्तर भारत, पोस्ट इंडिया। आप समझिए, आपके बीओ की परीक्षा हो, चाहे कोई भी महत्वपूर्ण परीक्षा, कुछ ना कुछ क्वेश्चन स्वातंत्रोत्तर भारत से ही पूछ लेता है, खासकर नेहरू काल से, और इसकी शुरुआत 1947 के बाद होती है। इसलिए दोस्तों, मैं अभी तक आपको क्या बताया, बहुत क्लियरली आप समझ सकते हैं। मैंने आपको बताया इतिहास को, संपूर्ण मानव इतिहास को तीन भागों में बांटा, प्रागैतिहास, आद्य इतिहास, ऐतिहास। यानी प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल को फिर तीन भागों में बांटा गया, पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण। पूर्व पाषाण काल को फिर से तीन भागों में बांटा गया, फिर से तीन भागों, निम्न पूर्व पाषाण काल, मध्य पूर्व पाषाण काल और उच्च पूर्व पाषाण काल।
अभी तीनों के बांटने का मुख्य आधार क्या है? उस समय के मानव की गतिविधियाँ जो पत्थरों पर दिखाई देती हैं विशेष तौर पर। साथ ही इस समय तीनों ही कालखंडों में, चाहे पूर्व पाषाण काल हो, मध्य पाषाण काल हो और नौ पाषाण, मनुष्य लिपि का प्रयोग करना नहीं जानता। तो पूर्व पाषाण काल को भी मैंने तीन भागों में बांटा और पूर्व पाषाण काल के बाद आया मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल में मनुष्य खाद्य उपभोक्ता तो हर समय रहा है, वो मनुष्य उपभोक्ता हर समय रहा है, आज भी है तब भी था, उसके लिए शिकार करता था और कुछ चीजों को संग्रहित करता था। आगे चलकर मध्य पाषाण काल में मनुष्य शिकार भी करता है, संग्रहित भी करता है, लेकिन पशुपालन भी सीख गया। उसके बाद आता है नौपाषाण काल, और नौपाषाण काल में वह अब कृषि भी सीख गया। इसके बाद का जो समय है नौपाषाण काल के बाद का, उसे आद्य ऐतिहासिक काल में रखते हैं और इसके, इसका समय भारत में साधारणतः आद्य ऐतिहासिक काल का 2500 ईसा पूर्व से 2500, 2500 बीसी से आद्य ऐतिहासिक काल का समय 600 बीसी के बीच में बताया गया है। इसमें दो संस्कृतियों को रखा गया है, हड़प्पा संस्कृति और वैदिक संस्कृति। इस दौरान हड़प्पा संस्कृति में लिपि का प्रयोग माना जाता है इतिहासकारों द्वारा होता था, लेकिन वो लिपि अपठनीय बनी है, इसके कारण हम उसे ऐतिहासिक काल में शामिल नहीं करते और उसे एक और ना ही उसे हम प्रागैतिहास कह सकते हैं, क्योंकि प्रागैतिहास में तो लिपि का प्रयोग होता ही नहीं था। वो अपठनीय बनी है वो कालखंड, इसलिए उसको नाम क्या दिया गया, आद्य ऐतिहासिक काल। Is it right? इसी तरीके से 600 ईसा पूर्व से शुरू होता है ऐतिहासिक काल। इस ऐतिहासिक काल को भी तीन भागों में बांट दिया गया, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक। प्राचीन काल को साधारणतः 600 ईसा पूर्व से 700 ईसा पूर्व, 700 ईस्वी या 750 ईस्वी और कुछ इतिहासकार 800 ईस्वी तक मान लेते हैं, लेकिन साधारणतः 600 बीसी टू 700 एडी भारत में प्राचीन इतिहास है। उसके बाद 8वीं सदी से, after 700 AD, from 8th century, 8वीं सदी से क्लियरली 17वीं सदी तक, या औरंगजेब की मृत्यु भारत में अठारह सौ सत्रह सौ सात में होती है, तो 18वीं सदी का यहां तक डेट लिख सकते हैं, या मोटा-मोटा लिखेंगे तो क्या लिखेंगे कि from eighth century to seventeen century, 17वीं सदी तक भारत में पूरी तरह मध्यकाल है। इसको भी दो भागों में बांटा गया है। पूर्व मध्यकाल जो है वो आठवीं सदी से बारहवीं सदी तक, और उसके बाद मध्यकाल की जो सीमा है वो बारहवीं सदी से के बाद नहीं तेरहवीं सदी से कब तक? अठारहवीं सदी तक। इसके बाद आता है भारत में आधुनिक काल अठारहवीं सदी में। उन्नीसवीं सदी में क्या होता है? भारत में पुनर्जागरण आता है और बीसवीं सदी में राष्ट्रीय आंदोलन तीव्र होता है और भारत स्वतंत्र होता है। और बीसवीं सदी में 1947, 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद होता है और उसके बाद एक नया युग शुरू होता है जिसे कहते हैं स्वातंत्रोत्तर भारत। तो दोस्तों, ये मैंने संक्षेप में इतिहास का विभाजन किया। अगर आप इतिहास का यह कालखंड नहीं समझेंगे, विभाजन नहीं समझेंगे, तो इतिहास कतई नहीं समझ सकते। इसलिए पहले इसे समझिए, अपने मस्तिष्क को इतिहास के इस कालक्रम को में ले जाइए, कालखंड में ले जाइए और सोचिए उस समय का मानव कैसा जीवन जीता होता, जीता होगा, और उसी आधार पर आप उसके देश काल परिस्थिति के आधार पर ही उसकी गतिविधियों का मूल्यांकन करिएगा। जब आप देश काल परिस्थिति के आधार पर गतिविधियों का मूल्यांकन करते हैं तब आपका निष्कर्ष युक्तियुक्त होता है, तर्कसंगत होता है, और युक्तियुक्त तर्कसंगत अध्ययन के लिए ही हमें इतिहास का काल विभाजन करना चाहिए। आपको मैंने आज ये क्लास बताई, फिर हम मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का टर्वित आलोक ऑनलाइन संस्थान में। मैं गौरव निरंजन हूँ और उम्मीद कर रहा हूँ कि आप मुझे पहचान रहे होंगे। हम आज जो बात कर रहे हैं आपसे वो आगामी भर्ती परीक्षा खंड शिक्षा अधिकारी के लिए बात कर रहे हैं। यह परीक्षा कुछ दिन बाद ही होने वाली है, लगभग दिसंबर में इसका एग्जाम है। इसके लिए संस्थान में एक बैच प्रारंभ किया जा रहा है, जहां पर न केवल आपको प्रारंभिक परीक्षा बल्कि मुख्य परीक्षा और मुख्य परीक्षा में निबंध लेखन तक की तैयारी इसमें आपको कराई जाएगी। यह बैच सर्वश्रेष्ठ अध्यापकों की टीम के साथ संचालित हो रहा है। रवि सर, आलोक सर का इसमें आपको मार्गदर्शन भी प्राप्त होगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो आपका निबंध लेखन है, निबंध लेखन के लिए भी हम लोग कार्य करेंगे। निबंध लेखन में आप अच्छे से अच्छे नंबर ला सकें। हिंदी विषय में पंडित अमरेश भट्ट सर का मार्गदर्शन आपको मिलेगा। इस बैच से जुड़ने के लिए सबसे पहले आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक हमारा निःशुल्क टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे आपको समय समय पर जो भी परीक्षा उपयोगी सूचनाएं हैं वो प्रेषित की जाती रहेंगी। अगर मैं अपने विषय की बात करूं, भूगोल एवं पर्यावरण एवं उनसे संबंधित जो भी टॉपिक हैं, जैसे कृषि है, व्यापार है, वाणिज्य है, जनसंख्या नगरीकरण है, तो इस पूरे टॉपिक को अच्छे से कंप्लीट कराने के लिए मैं रहूंगा। और अगर हम बात करते हैं खंड शिक्षा अधिकारी की, जो परीक्षा 2020 में आयोजित की गई थी, उस परीक्षा में संस्थान ने बढ़िया रिजल्ट दिया था, हम लोगों ने बढ़िया बच्चों को पढ़ाया था। आप में से कई विद्यार्थी ऐसे होंगे जो हमसे पहले भी पढ़े होंगे और जान रहे होंगे कि संस्थान की जो कार्यशैली है, जो अध्यापकों की कार्यशैली है, वो कितनी उत्तम है।
यहाँ पर हर एक विषय आपको बड़ी गंभीरता के साथ पढ़ाया जाएगा और विधिवत पूर्ण से, विधिवत तरीके से आपके नोट्स हैं, आपका डाउट सेशन है, आपके पीडीएफ नोट्स हैं, सब कुछ आपको कंप्लीट कराए जाएँगे। अगर मैं अपने विषय की बात करूँ तो देखिएगा आपको भूगोल एवं पर्यावरण में इतने टॉपिक पढ़ने हैं। भारत एवं विश्व का भूगोल है, कृषि व्यापार एवं वाणिज्य है, जनसंख्या एवं नगरीकरण है, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में विशेष जानकारी। ये उत्तर प्रदेश जो स्पेशल है यह न केवल प्री परीक्षा में यानी प्रारंभिक परीक्षा में बल्कि मुख्य परीक्षा में भी वर्ष 2020 में यहाँ से प्रश्न पूछे गए थे और सबसे बाद में पर्यावरण, पर्यावरण से भी प्रश्न पूछे गए थे। अगर हम इतने सिलेबस की बात करें तो यह सिलेबस न केवल आपका प्रारंभिक परीक्षा बल्कि मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चन बने हैं और साथ ही साथ जो, जो आपका निबंध लेखन है उसमें एक विशेष टॉपिक दिया गया है पर्यावरण, जनसंख्या, तो वहाँ पर भी पर्यावरण से संबंधित आपसे निबंध पूछे जाएँगे। तो यहाँ पर जो जानकारी आपको दी जाएगी इसका आप निबंध लेखन में भी उपयोग कर सकेंगे। अगर हम इतने सिलेबस की बात करते हैं तो प्रारंभिक परीक्षा में लगभग यहाँ से आपको 35 अंक प्राप्त होते हैं और मुख्य परीक्षा में लगभग यहाँ से आपकी 70 प्लस अंकों की तैयारी होती है। यानी प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों के ही मैं बता दिया कि वर्ष 2020 की अगर परीक्षा का हम आकलन करते हैं तो इतने पोर्शन से भारत एवं विश्व का भूगोल, कृषि, व्यापार, वाणिज्य, जनसंख्या, नगरीकरण, यूपी स्पेशल और पर्यावरण, यहाँ से आपको प्रारंभिक परीक्षा में तीस सॉरी पैंतीस प्लस अंक और मुख्य परीक्षा में 70 प्लस अंक मिले। ठीक है, आइएगा मुख्य परीक्षा का जो पेपर हुआ था, मुख्य परीक्षा का जो पेपर हुआ था वर्ष 2020 में, मेरे स्क्रीन पर है यहाँ पर, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ सबसे पहले कि किस किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे, क्योंकि संस्थान की कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं रहता है। जो हम आपसे कहते हैं वो सत्यापित रहता है और हम शत प्रतिशत आपको सही बातें ही बताते हैं। अगर इस इस प्रश्न पत्र को आप देखें जो वर्ष 2020 में आयोजित किया गया, यहाँ पर 125 शब्दों में देखिएगा मुख्य परीक्षा में यह इंपॉर्टेंस हो जाता है, यह बहुत महत्वपूर्ण रखता है कि आप जो, जो सम, जो सीमा दी गई है, शब्द सीमा दी गई है, उसी के अंडर में लिखें। ठीक है, 125 शब्दों में लिखना था 10 प्रश्न और प्रत्येक क्वेश्चन जो है वो 10 नंबर का है। यहाँ देखिएगा, अगर प्रश्न नंबर तीन को आप देखिएगा तो उत्तर प्रदेश से लिया गया है, उत्तर प्रदेश के प्रमुख कृषि जलवायु प्रदेश पर संक्षिप्त चर्चा कीजिएगा, तो एक हो गया 10 नंबर का। उसके बाद अगर यहाँ पर देखिएगा तो ये उत्तर हम कह सकते हैं आर्थिक भूगोल साथ ही साथ में इकोनॉमिक्स से लिया गया है। राष्ट्रीय पशुधन मिशन के प्रमुख उद्देश्यों की चर्चा कीजिएगा। हालाँकि इसके अधिकांश चीजें आपको इकोनॉमी में पढ़नी होती हैं, लेकिन आर्थिक भूगोल में भी आपको ये समझाई जाएँगी चीजें। ठीक है, उसके बाद यहाँ देखिएगा प्रश्न नंबर छह जो है वो एनवायरमेंट से लिया गया है। अक्टूबर नवंबर यानी शीत ऋतु में 2020 के दौरान भारत के राष्ट्रीय राजधानी एनसीआर में वायु प्रदूषण के प्रमुख कारणों पर चर्चा करें, ठीक है। उसके बाद अगर आगे बढ़ते हैं हम लोग, तीन प्रश्न हो गए यानी तीस नंबर के प्रश्न हो गए। उसके बाद देखिएगा आगे प्रश्न देखते हैं, भारत में सुनामी चेतावनी प्रणाली की मुख्य विशेषताओं पर चर्चा कीजिएगा। प्राकृतिक आपदाएँ पढ़नी है आपको, क्या पढ़नी है? प्राकृतिक आपदाएँ, भूकंप है, ज्वालामुखी है, सुनामी है, भूस्खलन की घटना है, बादल फटने फटने की घटना है, ये सभी घटनाओं को आपको पढ़ना है। तो चार प्रश्न यहाँ पर हो जाते हैं चालीस नंबर के। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर जो खंड बा है, सेक्शन बी, इस सेक्शन बी में अधिकतम जो शब्द सीमा है वो पचास शब्दों की है कि पचास शब्दों में यहाँ पर आपको लिखना है। और यहाँ पर अगर देखें तो देखिएगा एक क्वेश्चन हमें ये मिल गया, भारत में सूखे के प्रमुख कारण। सूखा और बाढ़ एक सिक्के के दो पहलू हैं। जब आवश्यकता से अधिक जल हो जाता है तो बाढ़, और जब आवश्यकता से कम जल हो जाता है तो सूखा की कंडीशन उत्पन्न होती है। तो भारत में सूखे के प्रमुख कारण, साथ ही साथ भारत के भारत के कौन कौन से क्षेत्र हैं जहाँ पर सूखा है या जो सूखा प्रभावित क्षेत्रों के अंतर्गत आते हैं। एक प्रश्न यहाँ पर हो गया और एक प्रश्न भी आपका दस नंबर का है। उसके बाद अगर आगे बढ़ते हैं तो प्रधानमंत्री किसाई योजना, ये तो आप इकोनॉमिक्स में पढ़ेंगे। भारतीय मानसून 2020 की मुख्य विशेषता देखिएगा, मानसून से एक क्वेश्चन पूछा गया, मानसून से एक क्वेश्चन पूछा गया तो यहाँ पर 60 नंबर की तैयारी आपकी हो जाती है, ठीक है। आगे बढ़े अगर हम आगे बढ़ते हैं और आगे अगर बढ़े तो देखिएगा यहाँ पर लिखा है खंड सी में प्रत्येक के बारे में अधिकतम 25 शब्दों में आपको लिखना है। यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के दो क्वेश्चन दिए गए हैं, एक तो शारदा नहर के बारे में और उत्तर प्रदेश के वेटलैंड एरिया यानी उत्तर प्रदेश की रामसर स्थल। और यहाँ पर ये जो प्रश्न दिए गए हैं अगर इनका हम नंबर देखते हैं तो ये जो प्रश्न है आपको कितने प्रश्न करने हैं, 20 प्रश्न करने हैं और दो दो नंबर का एक प्रश्न है, यानी चार नंबर आपके यहाँ से हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर आगे बढ़ते हैं तो आगे अब ऐसा कोई भी इससे संबंधित नहीं है, तो वही मैंने आपको बताया है कि प्लस सत्तर प्लस क्वेश्चन की मुख्य परीक्षा में यहाँ पर तैयारी रहेगी। साथ ही साथ जो निबंध है, निबंध में भी यहाँ से आपको क्वेश्चन मिल जाएँगे, निबंध में भी यहाँ से आपको प्रश्न क्या है मिल जाएँगे। जैसे इसमें दिया गया प्रधानमंत्री सिंचाई योजना, ये आपको इकोनॉमी में भी पढ़ना है, लेकिन सिंचाई से संबंधित कौन-कौन से क्षेत्र हैं इनका अध्ययन आपको ज्योग्राफी में भी करना है, ठीक है। ट्यूबवेल से सिंचाई किन क्षेत्रों में होती है, नलकूपों से किस क्षेत्र में होती है ना, तालाबों से सिंचाई सबसे ज्यादा किन क्षेत्रों में होती है, भारत का कितना क्षेत्र सिंचित है, ये सारी चीजें आपको इकोनॉमी में भी पढ़नी होती हैं और ये आपको ज्योग्राफी में भी पढ़नी होती हैं। इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूं कि आर्थिक भूगोल जो है, आर्थिक भूगोल आपको बहुत बढ़िया से समझ में आएगा क्योंकि आपको दो-दो टीचरों से पढ़ने का मौका मिलेगा। ज्योग्राफी में भी आप पढ़ेंगे और इकोनॉमिक्स में भी आपको पढ़ना होगा, ठीक है। चलेगा, ये तो हो गए आपके प्रश्न कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, किस प्रकार का प्रश्नों का पैटर्न रहता है। तो लगभग 70 प्लस अंक यहाँ से आपको देखने को मिल जाते हैं।
अगर मैं अपने टॉपिक की बात करता हूं तो अगर मैं सबसे पहले, जैसे इसमें एक प्रश्न आया है मानसून, भारतीय मानसून 2020 के प्रमुख कारणों की चर्चा कीजिएगा। तो मानसून को हम समझते हैं, मानसून सत्र भी चल रहा है, है ना, मानसून का मौसम भी है, तो मैं अपनी शुरुआत भी मानसून से करता हूं, भारत की जलवायु से करता हूं। अगर हम जलवायु से प्रारंभ करते हैं तो सबसे पहले मैं टॉपिक लेता हूं जलवायु, भारत की जलवायु या जलवायु। और जलवायु में हम पढ़ते हैं सबसे पहले जलवायु एवं मौसम में अंतर, जलवायु एवं मौसम में अंतर, जलवायु एवं मौसम में अंतर। क्या पढ़ते हैं? सबसे पहले हम पढ़ते हैं जलवायु एवं मौसम में अंतर। तो अगर जलवायु एवं मौसम में अंतर की बात की जाए, difference between climate and weather, तो यहां पर सबसे पहले हम मौसम को देखते हैं। मौसम, मौसम के बारे में याद रखिएगा, वायुमंडल की अल्पकाल की घटना है, वायुमंडल की अल्पकाल की घटना, वायुमंडल की अल्पकाल की घटना, वायुमंडल की अल्पकाल की घटना। तो वायुमंडल की अल्पकाल की घटना होती है। अल्पकाल की घटना का मतलब है कि मौसम कई बार बदल सकता है, एक दिन में या एक सप्ताह में यह कई बार बदल सकता है। जैसे मान लीजिएगा, अभी आप देख रहे होंगे कि सुबह मान लीजिएगा आप जागे, सुबह जागे आपने देखा कि अच्छी खासी धूप खिली है, और दोपहर आते आते आपने देखा, दोपहर आते आते आपने देखा कि बादल होगा और शाम आते आते बारिश हो गई। तो सुबह हमें गर्मी लगी, दोपहर में बादल हमें दिखाई दिए, हो सकता है उमस भी लगे, और शाम आते आते बारिश हो गई। जैसे ही शाम को बारिश हो जाती है, अगर आप पंखे में भी सोते हैं, कूलर में सोते हैं या एसी में सोते हैं, तो आप महसूस करेंगे अगर आप पंखा भी चलाएंगे, केवल फैन चलाएंगे और खुला हुआ मकान है आपका, तो आपको ठंडी सी लगने लगती है। रात में हमें चादर का सहारा लेना पड़ता है, रात में हमें चादर का सहारा लेना पड़ता है, गर्मी से लगने लगती है। तो सुबह गर्मी, दोपहर में, शाम तक बरसात और रात में हमें ठंडी लग रही है। इस जो घटना घटित हो रही है वायुमंडल की, इसी घटना को नाम दिया जाता है मौसम। मौसम के बारे में कहा जाता है यह कभी भी बदल सकता है। आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि सुबह अगर धूप निकली है तो शाम तक धूप ही निकली रहेगी। हो सकता है शाम तक बादल आ जाए, हो सकता है बारिश हो भी, हो सकता है बारिश ना भी हो। इसलिए लिखा है कि वायुमंडल की अल्पकाल की घटना जो होती है उसे क्या कहते हैं, उसे मौसम कहते हैं। यह दिन प्रतिदिन, यह दिन प्रतिदिन, यह दिन प्रतिदिन परिवर्तित होती है, यह दिन प्रतिदिन परिवर्तित होती है, दिन प्रतिदिन परिवर्तित होती है। कैसे परिवर्तित होती है? दिन प्रतिदिन यह परिवर्तित होती, परिवर्तित होती है जलवायु एवं मौसम। जलवायु, ठीक है, तो यहाँ पर जलवायु के बारे में लिखा कि यह दिन प्रतिदिन परिवर्तित होती है, एक सप्ताह में भी परिवर्तित होती है। अगर यहाँ पर हम जलवायु की बात करते हैं, अभी तक मौसम की बात हो रही थी, अब जलवायु, वायुमंडल की दीर्घकाल की घटना होती है, वायुमंडल की दीर्घकाल की घटना, वायुमंडल की दीर्घकाल की घटना, वायुमंडल की दीर्घकाल की घटना है। जलवायु क्या है? तो जलवायु वायुमंडल की दीर्घकाल की घटना है, लगभग या 50 या उससे अधिक वर्षों के बाद परिवर्तित होगी। 50 या उससे अधिक वर्षों के बाद परिवर्तित होती है। कहीं कहीं पर आपको 40 भी लिखा मिलेगा। 50 या उससे अधिक, 50 या उससे अधिक, 50 या उससे अधिक वर्षों में या वर्षों के बाद, वर्षों के बाद परिवर्तित होती है, परिवर्तित होती है। 50 या उससे अधिक वर्षों के बाद परिवर्तित होती है। ठीक है, क्या? जलवायु। आपको यह भी लिखा मिलेगा कि जलवायु जो होती है, जलवायु मौसम का औसत होती है, या अर्थात जिस प्रकार का मौसम है उसी का अगर हम औसत निकालेंगे तो हमें पता चल जाएगा किसी भी क्षेत्र में, किसी भी देश में या किसी भी प्रदेश में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। जैसे अगर मैं कहूं कि एक वर्ष है, अगर मैं कहूं कि एक वर्ष, एक वर्ष में बारह माह है, एक वर्ष यानी बारह माह है। मैं कहता हूं कि कोई देश है जहां पर एक वर्ष यानी बारह माह में ये देखा गया कि आठ माह तक गर्मी रहती है, ये देखा गया कि आठ माह तक गर्मी रहती है और दो माह तक, दो माह तक क्या रहती है, सर्दी रहती है, और दो माह के जो दो माह बचते हैं, दो माह तक क्या रहती है, वर्षा रहती है, यानी बरसात रहती है, वर्षा ऋतु रहती है, वर्षा होती है। ठीक है, तो आप अगर देख रहे हैं तो बारह महीने में औसत किसका अधिक है, बारह महीने में औसत गर्मी का अधिक है कि वर्ष के अधिकांश समय तक गर्मी रह रही है। एक वर्ष में अधिकांश समय तक गर्मी रह रही है, तो हम कहेंगे एक वर्ष में ए, कोई देश है जहां पर एक वर्ष में गर्मी का जो समय है वो अधिक है, इसलिए हम कहेंगे यहाँ पर औसतन गर्मी अधिक पड़ती है। यहाँ पर क्या अधिक पड़ रही है, गर्मी अधिक पड़ रही है। यहाँ पर सर्दी कम समय की है, बरसात भी सम, कम समय की है, लेकिन गर्मी यहाँ पर अधिक समय की है। तो हम कहेंगे किस प्रकार का मौसम है, यहाँ का मौसम गर्म है। तो अगर गर्म मौसम है तो इसी के लिए हम एक शब्द यूज करते हैं कि यहाँ की जलवायु भी गर्म प्रकार की है, अर्थात जलवायु जो है वो मौसम का औसत है। जलवायु जो है वो मौसम का औसत है। कौन सा मौसम अधिक है, गर्मी का। तो गर्मी के मौसम के आधार पर भी हम कहेंगे कि उस देश की जलवायु गर्म प्रकार की है। चलिए, तो यहाँ पर एक बात हम और लिख लेते हैं कि जलवायु जो होती है वो मौसम का औसत होती है। जलवायु क्या है, जलवायु मौसम का औसत होती है। जलवायु मौसम का औसत है। जलवायु क्या है, जलवायु मौसम का औसत है।
ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं कि सर भारत की जलवायु कैसी है, तो आप लोग बताइए कमेंट में हमें भारत की जलवायु कैसी है। तो भारत में अगर देखें एक वर्ष में तो गर्मी का समय अधिक रहता है, टाइम पीरियड जो है गर्मी का वो अधिक रहता है, इसलिए हम कहते हैं कि भारत की जलवायु उष्ण प्रकार की है, अर्थात भारत की जलवायु गर्म प्रकार की है। भारत की जलवायु कैसी है, उष्ण प्रकार की है या गर्म प्रकार की। लेकिन यहाँ पर कुछ पवनें भी चलती हैं। ये पवनें ऐसी पवनें होती हैं जो ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा में परिवर्तन करती हैं, यानी गर्मी के समय यह समुद्र से स्थल की ओर आती हैं और सर्दियों में स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं। तो ऐसी पवनें जो ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा में परिवर्तन कर देती हैं, ऐसी पवनों को मानसूनी पवनें कहते हैं। देखिएगा आपके संक्षेप में भी 20 शब्दों में, 25 शब्दों में 2 नंबर का क्वेश्चन आना है। जैसे शारदा नहर पूछा गया, उत्तर प्रदेश के रामसर साइट्स पूछे गए थे पिछले पेपर में। हो सकता है आपसे एक शब्द यही पूछ ले, मानसूनी पवन। मानसूनी पवन, तो मानसूनी पवन की डेफिनेशन होती है ऐसी पवनें जो ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा में परिवर्तन कर दें। गर्मियों में पानी का टेम्परेचर यानी समुद्र का टेम्परेचर, जल का टेम्परेचर कम होता है, स्थल का टेम्परेचर अधिक होता है, हाई प्रेशर लो प्रेशर बनने के कारण ये चलती है। अभी मैं आगे डिटेल में समझा रहा हूं। तो केवल अभी यहाँ पर मैं, अभी मैं इस बात पर फोकस कर रहा हूं कि मानसूनी पवन की अगर डेफिनेशन एक लाइन में बोली जाए तो ऐसी पवनें जो ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा में परिवर्तन कर दें, तो ऐसी पवनों को हम मानसूनी पवनें कहते हैं। भारत में भी यह कंडीशन घटित होती है, गर्मियों के समय समुद्र से भारत की ओर पवनें चलती हैं और सर्दियों में स्थल से यानी भारत से समुद्र की ओर पवनें चलती हैं, जिस कारण से कहा जाता है कि भारत में मानसूनी पवनों का प्रभाव अधिक रहता है। अब समझिएगा भारत की जलवायु कैसी है, तो भारत की जलवायु एक तो गर्म प्रकार की है, मतलब वर्ष के अधिकांश समय तक गर्मी रहती है। साथ ही साथ ऋतु परिवर्तन के साथ यहाँ पर अलग प्रकार की पवनें चलती हैं। एक बार स्थल से पवनें समुद्र की ओर जा रही हैं और एक बार समुद्र से स्थल की ओर आ रही हैं, इसलिए हम यहाँ पर लिखते हैं कि भारत की जलवायु, जलवायु के संदर्भ में लिखें, अगर यहाँ पर हम लिखें भारत की जलवायु, यहाँ पर अगर हम लिखें भारत की जलवायु, तो हम लिखेंगे जो भारत की जलवायु है वो उष्ण मानसूनी प्रकार की है, उष्ण मानसूनी प्रकार, उष्ण मानसूनी प्रकार की है। भारत की जलवायु कैसी है? तो भारत की जलवायु जो है वो उष्ण मानसूनी प्रकार की है। कैसी है? उष्ण मानसूनी। मानसूनी का अर्थ यहाँ पर क्या है? यहाँ पर मानसूनी का अर्थ कि ऋतु परिवर्तन के साथ पवनों में यहाँ पर परिवर्तन हो जाता है। कैसे हो जाता है आइए समझते हैं।
इतनी बात समझ में आ गई? एक एक पॉइंट मैं समझा रहा हूं आपसे। कुछ भी मौसम हो सकता है सीधा पूछ ले दो, दो अंक के लिए, मौसम को डिफाइन कीजिएगा, जलवायु को डिफाइन कीजिएगा, या भारत की मानसूनी पवनों को डिफाइन कीजिएगा, मानसूनी शब्द को डिफाइन कीजिएगा, आराम से कर सकते हैं। तो तैयारी बाबू आपको ऐसे कराई जाएगी कि आप प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और साथ ही साथ में अगर निबंध में भी यहाँ से कुछ चीजें आपको मिल सकती हैं तो वहां पर भी आप इस ज्ञान का उपयोग कर सकें। ठीक है, चलिए यहाँ पर आते हैं हम लोग अगले से, अगले सेशन में देखते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं मानसून, बात करते हैं मानसूनी, तो देखिएगा मानसूनी की बात की जाए, मानसूनी पहली बात तो अरबी भाषा के मौसम शब्द, अरबी भाषा के, अरबी भाषा के मौसम, अरबी भाषा के मौसम शब्द का रूपांतरण है। ठीक है, मानसूनी शब्द कहां से आया है? वास्तव में अरबी भाषा एक, अरबी भाषा का एक शब्द है मौसम, और उसी को कन्वर्ट कर दिया गया हिंदी में मानसूनी। तो मानसूनी जो शब्द है, मानसून या मानसूनी, यह अरबी भाषा के मौसम शब्द का रूपांतरण है। और इसका अर्थ क्या होता है? अगर इसके मानसूनी अर्थ की बात करें, अर्थ होता है ऋतु परिवर्तन के साथ, ऋतु परिवर्तन के साथ, ऋतु परिवर्तन के साथ पवनों की दिशा में परिवर्तन, पवनों की दिशा में परिवर्तन, ऋतु परिवर्तन के साथ पवनों की दिशा में परिवर्तन। अब एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो वहां पर आपको लिखा मिल जाएगा कि ऋतु परिवर्तन के साथ पवनों का उत्क्रमण यानी परिवर्तन। ठीक है, कैसे होता है देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। ये भारत है, भारत की अगर हम स्थिति की बात करें तो भारत प्रायद्वीप का उदाहरण है। भारत किसका उदाहरण है? भारत प्रायद्वीप का उदाहरण है। प्रायद्वीप किसे कहते हैं? जमीन का एक ऐसा टुकड़ा जिसके तीन ओर, जमीन का एक ऐसा टुकड़ा जिसके तीन ओर जल हो, जमीन का एक ऐसा टुकड़ा जिसके तीन ओर पानी हो, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम प्रायद्वीप कहते हैं। तो ये भारत है, भारत के तीन ओर पानी है। अगर मैं कहूं कि हम ग्रीष्म ऋतु की बात कर रहे हैं, अगर हम कहें कि बात कहाँ की हो रही है, बात हो रही है ग्रीष्म ऋतु की। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? हम लोग बात कर रहे हैं ग्रीष्म ऋतु में। ग्रीष्म ऋतु में अगर मैं पूछूं कि बताइएगा धरातल का टेम्परेचर अधिक होगा, ये धरातल है, या जल का टेम्परेचर अधिक होगा, भारत के तीनों ओर पानी है। तो मैं एक आपको एक्सपेरिमेंट बताता हूं, फिर आप इसका आंसर अच्छे से दे सकते हैं। मान लीजिएगा जून का महीना है, जून का माह चल रहा है, जून के माह में मैं आपको उससे कहता हूं कि एक बकेट, एक बाल्टी में पानी लीजिएगा और ये पानी छत पर रखाइएगा। आपने एक बाल्टी में पानी लिया, आप छत पर चले गए, आपने बकेट को छत पर रख दिया।
अब मैं आपसे कहता हूँ कि ये प्रक्रिया आपको सुबह करनी है, आठ दस दस बजे तक ये प्रक्रिया कर लीजिएगा। अब मैं आपसे कहता हूँ फिर से छत छत पर जाइएगा। अब मैं आपसे कह रहा हूँ कि फिर से छत पर जाइएगा, कितने बजे? दो बजे। अब मैंने दो बजे फिर से आपको छत पर भेजा, मैंने कहा एक हाथ बाल्टी में डालिएगा, बाल्टी में जो पानी है एक हाथ उस उसमें डालिएगा और एक हाथ छत पर रखिएगा। आप बताइएगा, इमेजिन कीजिएगा आपको कौन अधिक गर्म लगेगा? पानी पहले आपको गर्म लगेगा, लेकिन जैसे ही पानी में हाथ आपका जाएगा तो नीचे आपको पानी ठंडा दिखाई देगा। लेकिन छत छत पर जैसे ही हाथ रखेंगे वो आपको बहुत गर्म दिखाई देगी। ऐसा नहीं है कि छत पे लगातार हाथ रखे रहेंगे वो ठंडा होने लगेगा धीरे धीरे, नहीं, वो आपको गर्माहट ही देगी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो पानी है, पानी जैसे ही पानी पर हीट पड़ती है, पानी पर जैसे ही सूर्य का प्रकाश पड़ा, पानी पर जैसे ही सूर्य तप गया, पानी की ऊपर वाली लेयर गर्म हो गई और उसका वाष्पीकरण हो गया, नीचे पानी ठंडा रह गया। यानी पानी की जो परतें गर्म होती रहेंगी सूर्य के प्रकाश से, उनका क्या होता रहेगा? उनका वाष्पीकरण होता रहेगा और नीचे का पानी अपेक्षाकृत ठंडा रहेगा। लेकिन धरातल की प्रवृत्ति ये होती है कि धरातल ऊष्मा को दिन के समय में एब्जॉर्ब करता है, यानी अवशोषित करता है। धरातल दिन में ऊष्मा को एब्जॉर्ब करता है, अवशोषित करता है और रात में इसी अवशोषित की गई ऊष्मा का उत्सर्जन करता है, यानी बाहर निकालता है। दिन में धरातल ऊष्मा को अवशोषित करता है और रात्रि में ऊष्मा को बाहर निकालता है। गर्मियों में सामान्यतः आपने ऐसा देखा होगा कि छत पर आप लेटे हैं, दस बजे, नौ बजे, दस बजे आप लेटे हैं छत पर, चारपाई पर आपको गर्मी लग, गर्मी आप जान रहे हैं क्यों लग रही है? क्योंकि एक तो मौसम गर्म है, साथ ही साथ छत पर जो दिन के समय में छत ने या धरातल ने जो ऊष्मा एब्जॉर्ब की है, अब उसका निष्कासन होने लगा है ना। रात जैसी जैसी सूर्यास्त होगा उसके कुछ समय के बाद ऊष्मा धरातल से बाहर निकलने लगेगी। जब वस्तु को ऊष्मा नहीं मिलेगी तो जितनी ऊष्मा है उसका वो निष्कासन करने लगे। लेकिन यह ऊष्मा निष्कासित होते होते रात के दो तीन बजे तक आप अनुभव कीजिएगा कि धरातल के पास जो भी ऊष्मा थी अब उस ऊष्मा का निष्कासन हो गया, अब उस ऊष्मा का निष्कासन हो गया और सुबह के समय लगभग तीन बजे, चार बजे, पांच बजे आपको छत बहुत ठंडी सी महसूस होगी, क्योंकि जो उसके पास ऊष्मा थी, जो उसके पास हीट थी, जो उसके पास सूर्य तप था, उसने क्या कर दिया, वातावरण को वापस लौटा, वातावरण को उसने वापस कर दिया, ऊष्मा का उसने उत्सर्जन कर दिया। ठीक है, बात समझ में आई? इसलिए कहा जाता है कि धरातल धरातल गर्मियों में अधिक गर्म होते हैं और ठंडियों में अधिक ठंडे होते हैं। तापमान का अंतर अधिकांश धरातल पर देखा जाता है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि तापांतर अधिक होता है कहाँ का? धरातल का। तापांतर का मतलब है तापमान में अंतर, दिन के समय अधिक गर्म और रात के समय अधिक ठंडा। समझ में आ गई बात? तो आप बताइएगा ग्रीष्म ऋतु में धरातल का टेम्परेचर क्या होना चाहिए? ग्रीष्म ऋतु में धरातल का टेम्परेचर सर अधिक होगा, क्योंकि धरातल ऊष्मा को एब्जॉर्ब कर रहा है, जबकि इसके विपरीत पानी का टेम्परेचर कम रहेगा।
पानी का टेम्परेचर कम क्यों रहेगा? पानी का टेम्परेचर इसलिए कम रहेगा क्योंकि पानी की जो लेयर गर्म हो गई है उसका क्या हो गया है? उसका वाष्पीकरण हो गया। उसका क्या हो गया है? उसका वाष्पीकरण। एक इक्वेशन है, आगे मैं आपको पढ़ाऊँगा कि जो टेम्परेचर है, जो ताप है और जो दाब है, टेम्परेचर है और जो प्रेशर है, यह एक दूसरे के विपरीत अर्थी होते हैं, एक दूसरे के विपरीत होते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा? तो प्रेशर कम हो जाएगा। तो प्रेशर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। और यदि टेम्परेचर कम होगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा? प्रेशर बढ़ जाएगा। जब प्रेशर बढ़ जाता है, प्रेशर अधिक हो जाता है, तो इसी को हम हाई प्रेशर कहते हैं। और जब प्रेशर कम हो जाता है तो इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम लो प्रेशर कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं? इसी को लो प्रेशर। तो बताइएगा, ग्रीष्म ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में धरातल का टेम्परेचर अगर अधिक है तो यहाँ पर कौन सा प्रेशर बनेगा? टेम्परेचर अधिक है तो यहाँ पर बन जाएगा आपका लो प्रेशर, लो प्रेशर। और पानी में टेम्परेचर कम होने के कारण यहाँ पर कौन सा प्रेशर बनेगा? यहाँ पर प्रेशर बन जाएगा हाई प्रेशर। पवन की जो प्रवृत्ति होती है, पवने यानी हवाओं के क्षैतिज संचरण को हम पवन कहते हैं। जब हवाएँ क्षैतिज चलती हैं तो हम इन्हें कहते हैं पवन, और अगर हवाएँ गर्म होकर ऊपर उठती हैं तो उसे हम कहते हैं वायु। पवन हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती हैं। तो गर्मियों के समय, गर्मियों के समय जो यहाँ पर हाई प्रेशर है समुद्र में, समुद्र के हाई प्रेशर से धरातल के लो प्रेशर की ओर पवनें चलने लगेंगी। एक कहाँ आ रही हमने लिखा ऋतु परिवर्तन के साथ पवनों में परिवर्तन। अब इसका विपरीत समझ लीजिएगा, एक ग्रीष्म ऋतु की कंडीशन है, शीत ऋतु में इसके विपरीत होगा। शीत ऋतु में क्या होगा कि यहाँ पर शीत ऋतु में टेम्परेचर धरातल का कम होगा, पानी का टेम्परेचर अधिक होगा, जिस कारण से पानी पर हाई लो प्रेशर, धरातल पर हाई प्रेशर, जिस कारण से पवनें समुद्र स्थल से समुद्र की ओर चलने लगेंगी। तो गर्मी के मौसम में धरातल की ओर और सर्दी के मौसम में धरातल से समुद्र की ओर। तो ऋतु में जैसे ही परिवर्तन हो रहा है वैसी पवनें भी क्या कर रही हैं, अपनी दिशा में परिवर्तन कर रही हैं। ये किसका अर्थ है? यही होता है मानसूनी। मानसून का अर्थ यही होता है। आप, आप इसे पवन भी बोल सकते हैं, मानसूनी पवन बोल सकते हैं इनको। अगर कोई आप उससे पूछे मानसून क्या है, तो मानसून किसे कहते हैं? ऐसी पवन है, ऐसे पवनों के साथ। अब देखिएगा यहाँ पर अगर इसी को और डिटेल में करें, अगर यहाँ पर समुद्र का टेम्परेचर कम हो रहा है, यहाँ पर हाई प्रेशर बन रहा है, टेम्परेचर कम क्यों हो रहा है? क्योंकि पानी गर्म होने के बाद वाष्पीकरण हो गया, तो ये बाष्पीकृत पानी से बादल बन जाएँगे, और जब पवनें यहाँ से समुद्र से धरातल की ओर चलेंगी तो वह पवनें अपने साथ बादलों को लेकर भी जाएँगी, जिस कारण से भारत देश में मानसून का आगमन हो जाएगा, मानसून का आगमन हो जाएगा, भारत में मानसून आ जाएगा। बात समझ में आई इतनी?
तो मानसूनी अरबी भाषा के मौसम शब्द का रूपांतरण है, अर्थ क्या होता है, अर्थ मैंने लिख दिया है, कैसे कार्य करता है मैंने ये भी आपको समझा दिया है, ठीक है। इसका विपरीत भी आप समझ सकते हैं, शीत ऋतु में क्या होगा, टेम्परेचर यहाँ पर कम होगा, या चाहे तो मैं यहाँ पर शीत ऋतु का आपको शीत ऋतु का भी यहाँ पर बना के दिखा देता हूँ। शीत ऋतु की अगर हम बात करते हैं तो देखिएगा, शीत ऋतु की अगर बात करें, मान लीजिएगा ये भारत का मानचित्र है और हम बात कर रहे हैं अब शीत ऋतु की, हम बात कर रहे हैं शीत ऋतु। शीत ऋतु में क्या होगा, धरातल का टेम्परेचर कम होगा और पानी का टेम्परेचर अधिक होता है, क्योंकि यहाँ पर वाष्पीकरण की प्रक्रिया, सॉरी, यहाँ पर वाष्पीकरण की प्रक्रिया नहीं हो पा रही। याद रखिएगा, धरातल गर्मियों में अधिक गर्म होते हैं, सर्दियों में अधिक ठंडे होते हैं। धरातल गर्मियों में अधिक गर्म होते हैं, सर्दियों में अधिक ठंडे होते हैं, इसलिए धरातल पर जैसे जैसे समुद्र से अंदर की ओर आएँगे, इसलिए धरातल पर मौसमी विभिन्नताएँ, मौसमी विभिन्नताएँ या जलवायु विषमताएँ धरातलीय क्षेत्रों में अधिक पाई जाती हैं। मैं पढ़ाऊँगा अभी आगे। अब यहाँ पर टेम्परेचर अगर कम है तो यहाँ पर कौन सा प्रेशर बनेगा, हाई प्रेशर, और यहाँ पर कौन सा प्रेशर बनेगा, यहाँ पर प्रेशर बनेगा लो प्रेशर। पवनें कहाँ से कहाँ की ओर चलेंगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर। पवनें हाई प्रेशर से लो प्रेशर। अभी केवल मैं आपको जो बेसिक नॉलेज है वो समझा रहा हूँ कि पवनें कहाँ से कहाँ की ओर चलेंगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। ये भारत की ओर आ रही हैं, ये भारत से समुद्र की ओर जा रही हैं। तो एक आता हुआ मानसून हो गया और एक हो गया लौटता हुआ मानसून। तो मानसून शब्द यूज कर रहे हैं ना, तो मानसून इसलिए शब्द यूज कर रहे हैं क्योंकि ये ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा में परिवर्तन कर देगा। बोलिएगा, बात समझ में आई इतनी? चलिएगा इसके आगे बढ़ते हैं। इसके आगे अगर हम चलें तो भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक, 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 कौन-कौन से कारक हैं जो भारत की जलवायु को प्रभावित करते हैं? ठीक है, कौन-कौन से कारक हैं जो भारत की जलवायु को प्रभावित करते हैं? तो सबसे पहला जो कारक मैं लेता हूं, पहले कारक लिखा देते हैं फिर समझाते हैं। पहला, भारत का अक्षांशीय विस्तार, यानी भारत की स्थिति के आधार पर भारत का अक्षांशीय विस्तार, भारत का अक्षांशीय विस्तार, भारत का अक्षांशीय विस्तार कौन सा विस्तार है? तो पहला हो जाता है भारत का अक्षांशीय विस्तार, भारत का अक्षांशीय विस्तार। दूसरा, भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति, अर्थात भारत के तीन ओर जल है, भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति, प्रायद्वीपीय स्थिति, भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति। तीसरा हो जाता है हिमालय पर्वत की स्थिति, हिमालय पर्वत की स्थिति, हिमालय पर्वत की स्थिति, ठीक है। उसके बाद चौथा हो जाता है उच्चावच यानी ऊंचाई। चौथा क्या हो जाता है? उच्चावच यानी ऊंचाई। उसके बाद पांचवा हो जाता है, ऑप्शन में लिखते हैं वायुदाब एवं पवन, वायुदाब में अंतर और एवं पवन, वायुदाब एवं पवन। पांचवा पॉइंट हो जाता है वायुदाब एवं पवन, ठीक है। अब देखिएगा, मुख्य परीक्षा के लिहाज से पढ़ें से तो मुख्य परीक्षा में यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों पर चर्चा कीजिएगा। भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, ठीक है। अगर प्रारंभिक परीक्षा में देखें तो पूछ लेगा आपको ऑप्शन के आधार पर, अभी प्रारंभिक परीक्षा के हिसाब से पढ़ाएँगे अभी आपसे दे देगा कि निम्न कारकों में से कौन सी भारत की जलवायु को प्रभावित नहीं करते हैं। ए प्रारंभिक परीक्षा का है, प्रारंभिक परीक्षा में चाहे पीसीएस के दीजिएगा, चाहे आरओ के दीजिएगा, चाहे बीओ के दीजिएगा, चाहे एलटी ग्रेड के दीजिएगा, इसी प्रकार के प्रश्न बनते हैं। और मैं आपको पूर्ण विश्वास दिलाता हूं, आप बहुत बढ़िया संस्थान में हैं। यहाँ के टीचरों के बारे में आप अन्य विद्यार्थियों से पूछ सकते हैं, अपने मुंह से हम अपना तारीफ नहीं करेंगे, आप यहाँ के बच्चों से पूछ सकते हैं और जो हमें देख रहे हैं वो जरूर बताएं नए विद्यार्थियों को कि किस प्रकार से आपको टीचिंग की जाती है। कथनी और करनी में माइनस एक प्रतिशत का भी कोई अंतर नहीं है, मतलब पॉजिटिव ही है, है ना। हम लोग ऐसा नहीं है कि कुछ बोलें और कुछ करें, जितनी ईमानदारी से अभी आपको पढ़ा रहे हैं इतनी ही ईमानदारी से, इतनी ही लगन से आपके बैच में भी आपको चीजें प्रोवाइड की जाएंगी, पढ़ाई जाएंगी। तो अगर हम जैसे कि क्वेश्चन बनाएं कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन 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 सा नहीं है, निम्न कारकों में से कौन सा कारक भारत की जलवायु को प्रभावित नहीं करता है, ऐसा उसमें एक ऑप्शन दे दें हम उच्चावच, दूसरा ऑप्शन दे दें भारत के तीनों ओर समुद्र का होना यानी भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति, तीसरा ऑप्शन हम दे देते हैं भारत के उत्तर में हिमालय का विस्तार, और चौथा ऑप्शन हम दे देते हैं भारत की देशांतरीय स्थिति। तो बताइएगा बताइएगा यहाँ पर देशांतर देशांतर का मैंने कुछ लिया है नहीं। भारत को प्रभावित करने वाले एक कारक होते हैं अक्षांश, प्रायद्वीपीय स्थिति, हिमालय पर्वत की स्थिति, उच्चावच एवं वायुदाब और पवन, वायुदाब एवं पवन, ठीक है। तो ये कारक है मुख्य परीक्षा के लिहाज से, प्रारंभिक परीक्षा के लिहाज से, दोनों के तरीके, दोनों परीक्षाओं के दृष्टिकोण से आप समझिएगा। पहला है भारत का अक्षांशीय विस्तार। अगर हम भारत के अक्षांशीय विस्तार की बात करते हैं, अगर हम भारत का अक्षांशीय विस्तार ज्ञात करें, भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है, तो भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है, भारत का अक्षांशीय विस्तार, ठीक है, विस्तार का मतलब होता है फैलाव। अगर हम भारत का मानचित्र बनाते हैं तो देखिएगा, अगर भारत के मानचित्र को बनाएँ, ठीक है, नीचे स्पेस नहीं है, समझाने के लिए बना देते हैं। यहाँ पर एक, यहाँ से जहाँ से प्रारंभ हो रहा है, ये है आठ डिग्री चार मिनट, भारत उत्तरी गोलार्ध में है, और जहाँ तक इसका फैलाव ये है आपका सैंतीस डिग्री छह मिनट। ये कितना है? ये आपका सैंतीस डिग्री छह मिनट है। भारत के बीचों बीच से एक अक्षांश रेखा गुजरती है जो भारत को दो भागों में विभाजित करती है। भारत के बीचों बीच से जो रेखा है, इस रेखा का नाम क्या है? इस रेखा का नाम है कर्क रेखा। तो भारत का अगर हम अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो भारत का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट एन से सैंतीस डिग्री छह मिनट एन तक है। सैंतीस डिग्री छह, सैंतीस डिग्री छह मिनट एन तक, यानी अक्षांश रेखा के आधार पर भारत कहाँ है? अक्षांश रेखा के आधार पर भारत उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम एक डायग्राम बनाते हैं, यहाँ पर मान लीजिएगा एक पृथ्वी बनाए हम, एक ग्लोब है आपका, और इस ग्लोब में अगर हम दर्शाएँ यहाँ पर एक यहाँ विषुवत रेखा होती है, विषुवत रेखा। उत्तरी गोलार्ध में एक रेखा होती है जिसका नाम कर्क रेखा है, और दक्षिणी गोलार्ध में एक रेखा होती है जिसका नाम मकर रेखा है। उत्तरी गोलार्ध में एक रेखा है जिसका नाम कर्क रेखा है, और दक्षिणी गोलार्ध में एक रेखा है जिसका नाम मकर रेखा है। सूर्य की किरणें वर्ष में एक बार, सूर्य की किरणें वर्ष में एक बार क्या होता है? सूर्य की किरणें वर्ष में एक बार कर्क रेखा पर पहुँचती हैं और एक बार सूर्य की किरणें मकर रेखा पर पहुँचती हैं। वर्ष में एक बार सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर होती हैं और एक बार सूर्य की किरणें मकर रेखा पर जाती हैं। कर्क रेखा और मकर रेखा के जो बीच का क्षेत्र है, कर्क और मकर रेखा के जो बीच का क्षेत्र है, इस क्षेत्र को हम उष्णकटिबंध कहते हैं। इस क्षेत्र को क्या नाम दिया जाता है? तो इस क्षेत्र को नाम दिया जाता है उष्ण कटिबंध। क्या नाम दिया जाता है? उष्ण कटिबंध नाम दिया जाता है कर्क और मकर रेखा के बीच के क्षेत्र को। देखिएगा, अब भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजर रही है, मतलब हमारा भारत यहाँ होगा। तो भारत का जो नीचे वाला भाग है, यानी कर्क रेखा के नीचे वाला भाग, यह भाग उष्ण कटिबंध में है, और ऊपर वाला भाग जो है कर्क रेखा उष्ण कटिबंध के, उष्ण कटिबंध के ऊपर उपोष्ण कटिबंध होता है। तो कर्क रेखा के नीचे का भारत जो है वो उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में है, और कर्क रेखा के ऊपर वाला जो भारत का क्षेत्र है वो उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में है। अब भारत के तीनों ओर पानी है, यानी यहाँ पर पानी भी है। सूर्य की किरणें एक बार इस यहाँ पर आती हैं, यानी कर्क रेखा पर आती हैं 21 जून को।
21 जून को जब सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर आती हैं तो कर्क रेखा पर सर्वाधिक सूर्यताप की भी प्राप्ति होती है, इसलिए कर्क रेखा पर क्या होता है, इसलिए कर्क रेखा पर टेम्परेचर जून के महीने में अधिक होता है। इसलिए कर्क रेखा पर सूर्य का, इसलिए कर्क रेखा पर हम कह सकते हैं जो तापमान है वो अधिक रहता है कब? अधिक रहता है जून में, ठीक है। एक बार सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर आती हैं और एक बार सूर्य की किरणें कहाँ चली जाती हैं? मकर रेखा पर। तो जब सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर आएँगी विषुवत रेखा को पार करके, तो इस क्षेत्र का टेम्परेचर क्या हो जाएगा? अधिक हो जाएगा। और जब इस क्षेत्र का टेम्परेचर अधिक हो जाएगा तो यहाँ पर भारत के तीनों ओर पानी है, पानी का भी टेम्परेचर अधिक हो जाएगा, जिस कारण से बाष्पीकरण यहाँ पर अधिक होगा, जिस कारण से बाष्पीकरण अधिक होगा। अब इसको सर लिखेंगे कैसे? लिखेंगे इसको इस प्रकार से, देखिएगा इसको सर किस प्रकार से लिखेंगे, इसको इस प्रकार से लिखेंगे कि भारत उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में है। भारत उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में है, उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है, उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है, उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है, उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है, ठीक है। जिस कारण से, जिस कारण से सूर्यताप यानी सूर्य का प्रकाश, सूर्यताप की प्राप्ति, सूर्यताप की प्राप्ति अधिक होती है, जिस कारण से सूर्यताप की प्राप्ति क्या होती है? अधिक होती है। जिस कारण से सूर्यताप की प्राप्ति क्या होती है? जिस कारण से सूर्यताप की प्राप्ति अधिक होती है, ठीक है। साथ ही साथ दैनिक तापांतर, दैनिक तापांतर भी अधिक रहता है, यानी दिन में अधिक टेम्परेचर और रात में कम, है ना, तभी तो दैनिक तापमांतर अधिक कहेंगे, दिन और रात के तापमान में अंतर, दैनिक तापमांतर अधिक रहता है, दैनिक तापमांतर अधिक रहता है, ठीक है। अब देखिएगा दैनिक तापमांतर या सूर्य ताप की अधिक प्राप्ति होने के कारण जो भारत के तीन ओर पानी है वो पानी क्या होगा? पानी गर्म होगा, गर्म पानी से वाष्पीकरण होगा और बाष्पीकरण से बादल बनेंगे। तो हम इतना नहीं लिखेंगे कि बादल बनेंगे, हम आगे लिखेंगे जिस कारण से ही, जिस कारण से ही, जिस कारण से ही मौसमी घटनाएँ घटित होती हैं। तापमान यहाँ पर एक फैक्टर हो गया, जिस कारण से मौसमी घटनाएँ घटित होती हैं, अब यहाँ पर एग्जामिनर आपके साथ गेम खेलेगा। एग्जामिनर आपके साथ क्या गेम खेलेगा? यहाँ पर मैंने लिखा है कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। अक्षांश रेखाओं के आधार पर हम टेम्परेचर ज्ञात करते हैं। विषुवत रेखा पर सूर्य सूर्यता वर्षभर प्राप्त होता है, इसलिए विषुवत रेखा का टेम्परेचर अधिक। वो अक्षांशीय विस्तार के स्थान पर यहाँ पर तापमान भी लिखकर दे सकता है, तापमान। अक्षांश रेखाओं के आधार पर हम किसकी गणना करते हैं? तापमान की। अगर मैं आपसे कहूँ ये हमारी पृथ्वी है और यहाँ पर ज़ीरो डिग्री है तो जैसे जैसे ज़ीरो डिग्री से ऊपर बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे तापमान की कमी होगी। तो अक्षांश रेखाएँ क्षैतिज खींची जाती हैं और अक्षांश रेखाओं के द्वारा ही हम तापमान की गणना भी करते हैं, ठीक है? तो यहाँ पर अच्छा भारत के अक्षांशीय विस्तार की जगह तापमान भी लिख सकते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि तापमान जलवायु को प्रभावित करने वाला एक कारक हो जाता है। तापमान जलवायु को प्रभावित करने वाला एक कारक हो जाता है, जहाँ पर तापमान अधिक रहेगा वहाँ का पानी अधिक मात्रा में गर्म होगा। लेकिन तापमान जलवायु को प्रभावित करने वाला या अक्षांशीय किसी भी देश की अक्षांशीय स्थिति जलवायु को प्रभावित करने वाला एकमात्र कारक नहीं हो सकती है। कोई भी एक फैक्टर किसी भी स्थान की जलवायु को प्रभावित नहीं कर सकता है, कई सारे फैक्टर होते हैं। अगर मैं कहूँ कि जहाँ पर तापमान है वहाँ पर वर्षा अधिक होगी, तब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, सर राजस्थान का टेम्परेचर अधिक रहता है तो राजस्थान में वर्षा अधिक होनी चाहिए। बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन तापमान एकमात्र कारक नहीं है। दूसरा कारक भी है भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति, यानी भारत के तीनों ओर जल का होना। अब तापमान भले ही अधिक बना रहे, अगर पानी ही नहीं है तो बाष्पीकरण कैसे होगा बताओ? बाष्पीकरण कैसे होगा? तो तापमान के साथ साथ अन्य फैक्टर भी महत्वपूर्ण है जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों में, ठीक है? तो दूसरे फैक्टर की ओर आते हैं, भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति। दूसरे फैक्टर की ओर आते हैं, भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति, भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति। अब इसी को हम अन्य भाषा में क्या लिख सकते हैं? दूसरी भाषा में, दूसरी भाषा में दूसरे शब्दों में हम इसको क्या लिख सकते हैं? दूसरे शब्दों में लिख सकते हैं भारत के तीन ओर जल का होना, भारत के तीन ओर जल का होना, भारत के तीन ओर जल का होना, भारत के तीन ओर जल का होना। तो अगला फैक्टर ए, इसी को हम दूसरे शब्दों में लिख सकते हैं भारत के तीन ओर जल का होना। देखिएगा, भारत का अगर मानचित्र बनाएँ, ये प्रायद्वीपीय भारत है, ये प्रायद्वीपीय भारत है और भारत के तीन ओर पानी है। अभी जैसे समझाए थे आपको, भारत के तीन ओर पानी होने के कारण यहाँ भारत के तीन ओर पानी है और यहाँ से एक रेखा गुजरती है, यहाँ से कौन सी रेखा गुजरती है? यहाँ से एक रेखा गुजरती कर्क रेखा। कौन सी रेखा गुजरती है? यहाँ से एक रेखा गुजरती है कर्क रेखा। तो जब कर्क कर्क रेखा ये है, जब सूर्य सूर्य का प्रकाश धीरे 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 कर्क रेखा की ओर जाएगा। कब जाएगा? तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि यहाँ पर अगर विषुवत रेखा है, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि यहाँ पर विषुवत रेखा है और विषुवत रेखा पर सूर्य का प्रकाश कब पहुंचेगा? विषुवत रेखा पर सूर्य का प्रकाश पहुँचता है 21 मार्च को। 21 मार्च को। 21 मार्च को अगर सूर्य का प्रकाश विषुवत रेखा पर है तो धीरे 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 ये उत्तर की ओर बढ़ेगा, उत्तरी गोलार्ध में आएगा, भारत देश में आएगा, कर्क रेखा पर पहुंचेगा कब? 21 जून को। तो अभी बताइएगा, जब ये जून में यानी मार्च से अप्रैल, मई, जून यहाँ तक सूर्य का प्रकाश इस समय यहाँ पर रहेगा उत्तरी गोलार्ध में, तो यहाँ के पानी को भी गर्म करेगा, पानी भी गर्म होगा। जब टेम्परेचर अधिक है, पानी गर्म होगा तो पानी के गर्म होने से क्या होगा? जल वाष्प का निर्माण होगा, यानी बाष्पीकरण की प्रक्रिया होगी, और बाष्पीकरण की प्रक्रिया से क्या बनेंगे? बादल बनेंगे। बाष्पीकरण की प्रक्रिया से किसका निर्माण हो जाएगा? बाष्पीकरण की प्रक्रिया से निर्माण हो जाएगा बादलों का। ठीक है, तो भारत के तीनों ओर जल है, भारत के तीनों ओर अगर जल नहीं होता तो तापमान जो फैक्टर है वह भी जलवायु को प्रभावित करने में असमर्थ हो जाता, तब और कुछ फैक्टर लगाते, तब और कोई फैक्टर होता। तो भारत के तीनों ओर पानी, भारत के तीन ओर पानी क्या करता है? वाष्पीकरण के लिए या जलवाष्प के निर्माण के लिए आदर्श कंडीशन उत्पन्न करता है, आदर्श दशा उत्पन्न करता है। ठीक है, साथ ही साथ भारत के तीनों ओर जल है और जल की प्रवृत्ति होती है, या जल की जगह हम स्थल लिखते हैं। स्थल जो है जल्दी से गर्म होते हैं एवं जल्दी से ठंडे होते हैं, जल्दी से क्या हो जाते हैं? ठंडे होते हैं, जल्दी से गर्म होते हैं और ठंड जल्दी से क्या हो जाते हैं? ठंडे हो जाते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर हम यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु लिखें, अगर यहाँ पर हम ग्रीष्म ऋतु लिखते हैं तो यहाँ का टेम्परेचर अधिक हो जाएगा और यहाँ का टेम्परेचर क्या हो जाएगा? यहाँ का टेम्परेचर कम हो जाएगा, जिसके कारण से यहाँ पर कौन सा प्रेशर बनेगा? यहाँ पर बन जाएगा लो प्रेशर और यहाँ पर बन जाएगा हाई प्रेशर। यहाँ पर क्या बन जाएगा? हाई प्रेशर, और हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर क्या चलने लगेंगी? हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर पवनें चलने लगेंगी। इसी को हम शब्दों में कैसे लिखेंगे कि भारत के तीनों ओर जल होने के कारण ही ताप और दाब में अंतर उत्पन्न हो रहे हैं। यहाँ पर टेम्परेचर अलग, यहाँ पर टेम्परेचर अलग, यहाँ पर दाब अलग, यहाँ पर दाब अलग। तो भारत के तीनों ओर जल होने के कारण ही दाब और ताप में अंतर उत्पन्न होते हैं। दाब और ताप में अंतर के कारण ही पवनों की उत्पत्ति होती है। तो भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों में वायुदाब को हम यही समझ लेते हैं। वायुदाब को हम यही समझ लेते हैं कि भारत के तीनों ओर जल होने के कारण, भारत के तीनों ओर जल है, जिसके कारण यहाँ लिखते हैं ताप एवं दाब में अंतर से, ताप एवं दाब, ताप एवं दाब में अंतर से, ताप एवं दाब में अंतर से, पवन की उत्पत्ति हो जाती है। और पवन के लिए आदर्श कंडीशन है, पवनें तभी उत्पन्न होती हैं जब एक स्थान पर हाई प्रेशर बने और दूसरे स्थान पर लो प्रेशर बने, और पवन हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलने लगती है। तो ताप एवं दाब में अंतर से पवन की उत्पत्ति होती है एवं पवन एवं पवन हाई प्रेशर से एचपी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलने लगती है। अब देखिएगा, इसी चीज को हम बढ़ाते चलें, इसी चीज को और व्यापक बनाएँ कि अब इसी जितनी चीजें समझाई हैं एक लाइन में समझिए। भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति होने के कारण, भारत के तीन ओर जल होने के कारण ही ताप एवं दाब में अंतर से पवन की उत्पत्ति होती है और पवन हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलने लगती है, यानी समुद्र से स्थल की ओर चलने लगती है। भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति या भारत के तीन ओर जल होने के कारण ही ए हाई प्रेशर लो प्रेशर क्यों मर रहे हैं, क्योंकि स्थल जो है वो जल्दी से गर्म हो जाता है, इसलिए गर्मियों में स्थल पर अधिक गर्मी रहती है, जबकि सर्दियों में स्थल पर अधिक सर्दी रहती है। क्वेश्चन पूछा जाता है प्रीलिम्स में, प्री में क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या कारण है कि दिल्ली में गर्मियों के समय अधिक गर्मी रहती है जबकि सर्दियों के समय अधिक सर्दी। तो बताया जाता है वहाँ पर क्या है, दिल्ली चारों ओर से धरातल से घिरा है, समुद्र से दूर है, स्थल है, और स्थल की विशेषता है कि स्थल जल्दी से गर्म होते हैं और जल्दी से क्या होते हैं, जल्दी से ठंडे हो जाते हैं, जल्दी से गर्म होते हैं और जल्दी से क्या हो जाते हैं, जल्दी से ठंडे हो जाते हैं। बात समझ में आई? भारत की प्रायद्वीपीय स्थिति भी समझ लिए, ताप एवं दाब में अंतर भी समझ लिए, और क्या समझ लिए, पवन भी समझ लिए। तो एक ही इससे, एक ही इससे हमने ये दो चीजें और समझ ली। अब एक आती है हिमालय की स्थिति। अगर हम हिमालय की स्थिति की बात करते हैं, अगले फैक्टर की बात की जाए कि हिमालय किस प्रकार से भारत की जलवायु को प्रभावित करता है, हिमालय की स्थिति। तो हिमालय को भारत का पहरेदार कहा जाता है। हिमालय को भारत का पहरेदार, ये किससे हमारी रक्षा करता है, तो देखिएगा, अगर हम हिमालय की बात करते हैं, अगर हम हिमालय की बात करें तो एक मैं ओरल सा मानचित्र बना देता हूं पहले, देखिएगा, समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हिमालय पर्वत है, यहाँ पर ये लंबी पर्वत श्रृंखला एक जो फैली हुई है, ये आपकी हिमालय पर्वत है, ठीक है। ये आपकी क्या है, हिमालय पर्वत है। हिमालय पर्वत क्या करता है, हिमालय पर्वत आगे ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पर भारत का अक्षांश है सैंतीस डिग्री छह मिनट, सैंतीस डिग्री छह मिनट के ऊपर कहीं ना कहीं छियासठ डिग्री होगा, कहीं ना कहीं नाइन्टी डिग्री होगा, नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री से ध्रुवीय पवनें चलती हैं, पवनें स्थायी पवनें होती हैं, अस्थायी पवनें होती हैं। तो ध्रुवीय क्षेत्रों से, ध्रुवीय क्षेत्र जो है 90 डिग्री है, चाहे 90 डिग्री उत्तरी हो चाहे 90 डिग्री दक्षिणी हो, तो ध्रुवीय क्षेत्रों से ध्रुवीय चलती हैं और ये ध्रुवीय पवनें बहुत बर्फीली होती हैं, यानी बर्फ लिए रहती है अपने साथ, बहुत ठंडी होती है। तो ध्रुवीय क्षेत्रों से ये ध्रुवीय पवन आ रही है, ध्रुवीय पवन, ये ध्रुवीय पवन आ रही है। तो हिमालय क्या करता है, इन ध्रुवीय पवनों को भारत में आने से रोकता है। ध्रुवीय पवनें ठंडी पवनें होती हैं, ठंडी। ध्रुवीय पवन कैसी पवन है? ध्रुवीय पवन ठंडी पवनें होती हैं और हिमालय क्या करता है, भारत में आने से इन्हें रोकता है, ठीक है। साथ ही साथ बंगाल की खाड़ी अगर हम बनाते हैं, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न होने वाला मानसून, इसको ऐसे कर देते हैं, बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न होने वाला मानसून जब आगे बढ़ता है तो यह हिमालय पर्वत से ही टकराकर पूर्वोत्तर भारत के क्षेत्रों में और भारत के उत्तरवर्ती क्षेत्रों में क्या करता है, वर्षा करता है। तो कहने का तात्पर्य है कि हिमालय पर्वत एक तो बंगाल की खाड़ी से जाने वाले मानसून को रोककर वर्षा कराता है, साथ ही साथ ध्रुवीय क्षेत्रों से आने वाली शीत लहरें या ध्रुवीय लहरों से भारत की रक्षा करता है, भारत में आने से इन्हें रोक देता है। तो ये हिमालय पर्वत का महत्व हो जाता है, ठीक है, हिमालय पर्वत का महत्व हो जाता है। अगला एक है उच्चावच, ऊंचाई। उच्चावच को ही हम ऊंचाई कहते हैं, उत्तुंगता भी कहते हैं, ऊंचाई, उच्चावच, उच्चावच। उच्चावच के बारे में अगर हम बात करते हैं, ऊंचाई के बारे में अगर हम बात करते हैं, तो मान लीजिएगा ये कोई एक पर्वतीय क्षेत्र है और ये मैदानी क्षेत्र है, ये कोई यहाँ पर एक कोई पर्वत है, एक पर्वत है और यहाँ पर कोई मैंने एक मैदानी क्षेत्र बनाया, यहाँ पर एक मैदान है। जैसे जैसे आप, जैसे जैसे आप मैदान से पर्वतों की ओर बढ़ेंगे, जैसे जैसे मैदान के से पर्वतों की ओर बढ़ेंगे, कहने का मतलब है ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में कमी आती है। ऊंचाई बढ़ेगी तो तापमान में क्या आएगी, कमी। अगर मैं कहूं गर्मी के मौसम में आपको घूमने जाना है, पिकनिक मनाने जाना है, तो आप कहाँ जाएंगे? गर्मी के मौसम में हम घूमने या पिकनिक मनाने कहाँ जाएंगे? पर्वतों पर, क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। ऊंचाई बढ़ने पर अगर ऊंचाई बढ़ती है, ऊंचाई बढ़ती है तो तापमान में कमी आती है। तापमान में क्या आ जाती है, ताप, ऊंचाई अगर अधिक होगी, ऊंचाई अधिक तो तापमान कम, तापमान कम। कितना कम होता है? 165 मीटर की ऊंचाई पर जाने पर, 165 मीटर ऊंचाई पर जाने पर, 165 मीटर ऊंचाई पर जाने पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है। एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है।
ठीक है? एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है, इसे तापमान की सामान्य ह्रास दर कहते हैं, सामान्य ताप ह्रास दर कहते हैं, नॉर्मल लैप्स रेट बोलते हैं। सामान्य ताप ह्रास दर कितनी होती है? एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड होती है। एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड होती है, ठीक है। तो पर्वतीय क्षेत्रों का तापमान अधिक रहेगा, मैदानी क्षेत्रों का तापमान कम रहेगा। अब यहाँ पर देखिएगा, मैं अपनी बात को काट रहा हूं। मैंने कहा भारत का अक्षांशीय विस्तार भारत की जलवायु को प्रभावित करता है। मैंने यहाँ पर भारत का मानचित्र बनाया, मैंने यहाँ पर भारत का ये मान लीजिएगा ओवरऑल एक मानचित्र बना दिया और मैंने यहाँ से एक रेखा गुजार दी। मैंने कहा यहाँ पर एक शहर है, एक ही अक्षांश पर एक शहर है आगरा, और यहाँ पर इसी अक्षांश पर एक शहर है दार्जिलिंग। हमने कहा अगर ये दार्जिलिंग, दार्ज, यहाँ पर पश्चिम बंगाल में एक जगह है दार्जिलिंग, कौन सी है? दार्जिलिंग है, ठीक है। दार्जिलिंग पहाड़ी क्षेत्र पर है, आप जानते हैं कि यहाँ का टेम्परेचर कम होता है और आगरा का टेम्परेचर अधिक रहता है, ठीक है। मैं कह रहा हूँ कि दोनों एक ही अक्षांश पर स्थित हैं। मैं कह रहा हूँ कि दोनों सेम अक्षांश पर स्थित होने के बावजूद भी आगरा में अधिक गर्मी रहती है जबकि दार्जिलिंग में अधिक ठंडी रहती है। क्यों? तो आप कहेंगे कि अक्षांश एकमात्र कारक नहीं है जो तापमान को प्रभावित करे। देखिए मैं बदल गया अपनी बात से, बदल इसलिए गया क्योंकि एक एक पॉइंट आपको समझा रहा हूं, बदल इसलिए गया क्योंकि एक एक पॉइंट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। मैंने अभी कहा था कि अक्षांश है, अक्षांश तापमान को निर्धारित करती है, है ना। अक्षांश जीरो डिग्री अक्षांश है वहाँ पर तापमान अधिक, पाँच डिग्री अक्षांश है वहाँ पर जीरो की अपेक्षा और कम, नब्बे डिग्री है वहाँ का और कम। जैसे जैसे अक्षांश रेखा की संख्या बढ़ती जाएगी अक्षांश का मान बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे तापमान में कमी आती जाएगी। अब मैं कह रहा हूँ कि दोनों दोनों शहर दार्जिलिंग और आगरा एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, उसके बावजूद भी आगरा का टेम्परेचर अधिक और दार्जिलिंग का तापमान कम रहता है। क्यों? तो आप कहेंगे उच्चावच फैक्टर कार्य कर रहा है यहाँ पर। यहाँ पर कौन सा फैक्टर कार्य कर रहा है? यहाँ पर फैक्टर कार्य कर रहा है उच्चावच। कौन सा फैक्टर? उच्चावच फैक्टर यहाँ पर कार्य कर रहा है, क्योंकि जैसे ही जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे तापमान में कमी आएगी। जो आगरा है ये मैदानों में है, आगरा है ये मैदानी क्षेत्र में है, और दार्जिलिंग जो है ये पहाड़ी क्षेत्र में है। और यानी मैंने आपको बताया है कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी वैसे वैसे तापमान में क्या आएगी? कमी आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्परेचर कम होगा और यहाँ पर टेम्परेचर अधिक हो जाएगा। बोलो बात समझ में आई? तो प्री और मेंस के हिसाब से दोनों में आपको कंफर्टेबल रहेगा। अब देखिएगा यहाँ पर मैंने एक आपको क्वेश्चन समझाया, अब मैं इससे संबंधित एक क्वेश्चन पूछूँगा आपसे। भारत के तीन और भारत के तीन ओर जल का होना। मैं कह रहा हूँ यहाँ पर एक शहर है मुंबई, मैं कह रहा हूँ यहाँ पर एक शहर है जिसका नाम क्या है, मान लीजिएगा यहाँ पर एक शहर है, एक यहाँ पर मान लेते हैं महत्वपूर्ण शहर चेन्नई। मैं कह रहा हूँ यहाँ पर एक शहर है कोलकाता और एक शहर यहाँ पर है जिसका नाम है दिल्ली। मैं कह रहा हूँ बताइएगा तीनों में कहाँ पर, सॉरी चार हैं, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, दिल्ली, कहाँ पर वार्षिक तापमान या दैनिक तापमान अधिक रहेगा बताइएगा। एक क्वेश्चन पूछ लीजिएगा प्री में आपसे, तो दिल्ली का तापमान अधिक रहेगा, दैनिक तापमान अधिक रहेगा। क्यों? क्योंकि दिन में अधिक गर्म रहेगा और रात में अधिक ठंडा हो जाएगा। लेकिन ये समुद्र के किनारे जो है, समुद्र के किनारे समुद्री प्रभाव होने के कारण, समकारी जलवायु होने के कारण यहाँ पर वर्ष भर एक समान मौसम रहता है। आप मुंबई में कभी भी जाइएगा घूमने, आप में से कई सारे लोग गए भी होंगे, आप देखेंगे मुंबई में एक समान मौसम पाया जाता है, मौसमी विविधताएं कम पाई जाती हैं, जबकि स्थल खंड पे मौसमी विविधताएं अधिक होती हैं। उत्तर भारत के लोगों को गर्मियों के मौसम में अधिक गर्मी लगती है, जबकि मुंबई के लोगों को ना तो गर्मी का एहसास होता है, ना ना ही सर्दी का एहसास होता है। बरसात का तो होता है, क्योंकि अभी हम पढ़ाएँगे पवन समूह ढाल पर है, वर्षा में पढ़ाएँगे वो। आपको बहुत मजा आएगा पढ़ने में, भूगोल आपको पढ़ने में बहुत मजा आएगा, आप कहेंगे वास्तव में सर ने बहुत इंटरेस्टेड पढ़ाया है। और ये टॉपिक जो भारत की जलवायु है बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक है। बताइएगा अभी तक की बात समझ में आई? तो मैं ये कह रहा था, तो आप बताएँगे कि तटीय क्षेत्रों में समुद्री जलवायु, समकारी जलवायु, समुद्र के किनारे होने के कारण समुद्र और जल दोनों का प्रभाव यहाँ पर है, इसलिए यहाँ पर एक समान मौसम रहता है, समकारी जलवायु कहते हैं। तो तटीय क्षेत्रों में कौन सी जलवायु पाई जाती है? समकारी। जितना मैंने अभी पढ़ाया है आपको 40, 55, 45 मिनट की क्लास, अगर आप यहाँ से देखेंगे तो प्रीलिम्स और मेंस और निबंध, अगर निबंध में भी यहाँ से कोई क्वेश्चन बने तो वहाँ पर भी अगर कोई विशेषता अगर डालनी हो तो आप वहाँ भी डाल सकते हैं। कमेंट करके अनुरोध है आपसे, कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, क्लास आपको कैसी लगी। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा एक निःशुल्क टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, जिस पर आपको सूचनाएं प्रेषित की जाती रहेंगी। ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं, धन्यवाद।